हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों मैं हूं CA Pankaj sarawagi और आज की जो वीडियो है CMA Final स्टूडेंट्स के लिए काफी ज्यादा रेलेवेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम CMA Final strategic financial management का ICMAI इंस्टीट्यूट ने जो मॉडल क्वेश्चन पेपर रिलीज किया है जून 2024 के लिए सेट 1, उसका आज हम यहाँ पे सॉल्यूशन डिस्कस करने वाले हैं, वो भी डिटेल्ड में सॉल्यूशन डिस्कस करने वाले हैं। तो आपके सामने है CMA Final का model question paper, paper number 14, strategic financial management, syllabus 2022 के अकॉर्डिंगली जून 2024 के लिए सेट 1 इंस्टीट्यूट ने रिलीज किया है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके का जो रेलिवेंट कंटेंट होता है वो हमेशा हम आपके लिए लेकर आते हैं। लाइक Marathon series हो गई, Free Test Series हो गई, सजेस्टेड आंसर हो गए जब आपके एग्जाम के क्वेश्चन पेपर हो जाते हैं, मॉडल क्वेश्चन पेपर। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे Mobile App का एक लिंक मिल जाएगा, वो Mobile App आप डाउनलोड करके रख लीजिए, क्योंकि हमारी जो Free Test Series है वो भी Mobile App के थ्रू चलती है। इसके अलावा मैं जो आपको यहाँ पे सॉल्यूशन करवाने वाला हूं, अगर आपको उसका सॉल्यूशन का पीडीएफ चाहिए हमारी Mobile App के थ्रू ही आप डाउनलोड कर पाएंगे। इसके अलावा कोई भी Revision Series वगैरह हम लेकर आते हैं वो हम यूट्यूब चैनल के थ्रू ही लेकर आते हैं। तो कोई भी नोट्स जो कि हम यूट्यूब पे आपको बोलते हैं कि आप डाउनलोड कर सकते हो, वो सारे के सारे नोट्स आपको हमारी Mobile App के थ्रू ही मिलेंगे। और Mobile App पे जाकर कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। जो Revision Series के नोट्स हैं, मॉडल क्वेश्चन पेपर के नोट्स हैं, तो जो भी नोट्स हम आपको बोल रहे हैं कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ही मिलेंगे, भले ही वहां पे प्राइसेस क्यों ना शो हो रहे हो। बाकी अगर आपको कोई रीजनेबल प्राइसेस पे क्लासेस बाई करनी है, वीडियो क्लासेस, वो भी आप हमारे Mobile App के थ्रू बाई कर सकते हो। अगर मोबाइल में देखनी है Mobile App से बाई कीजिए, लैपटॉप में देखनी है हमारी वेबसाइट पे जाइए Commerce Lectures डॉट कॉम, वहां पे आप अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं strategic financial management MQP set 1 June 2024। Sir जैसा कि हमें पता है कि हमारा जो क्वेश्चन पेपर होता है एग्जाम का, 3 घंटे हमें मिलते हैं उसको सॉल्व करने के लिए, और 100 नंबर का पेपर अपने को अटेम्प्ट करना होता है। दो सेक्शन में आपका क्वेश्चन पेपर बनाया गया है। सेक्शन ए में एक कंपलसरी क्वेश्चन है, एक सिंगल क्वेश्चन है, जिसमें 15 एमसीक्यू दिए गए आपको 2-2 मार्क्स के, 15 एमसीक्यू है 2-2 नंबर के, जिसमें कुछ थ्योरी है कुछ प्रैक्टिकल है। और जो सेक्शन बी है उसमें आपको टोटेलिटी में 7 क्वेश्चन दिए गए हैं, जिसमें से आपको 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, हर क्वेश्चन 14 मार्क्स का है।
तो सेक्शन ए 30 मार्क्स का अटेम्प्ट करना है, सेक्शन बी में 14 14 मार्क्स के 5 क्वेश्चन, तो 70 मार्क्स का अटेम्प्ट करना है। अकॉर्डिंगली इस तरीके से आपको 100 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करना है। काफी सारे बच्चे थियोरिटिकल पोर्शन को लेकर ज्यादा परेशान है एसएफएम के, तो मैं आपको क्लियर कर दूं, थियोरिटिकल पोर्शन पे ज्यादा ध्यान मत दो। क्यों मत दो? क्योंकि अगर आप सेक्शन बी ध्यान से देखोगे तो आपको 7 में से 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, जिसमें आपको क्वेश्चन नंबर 2 जो है वो पूरा का पूरा 14 मार्क्स का प्रैक्टिकल मिल जाता है। क्वेश्चन नंबर 3 जो है वो पूरा का पूरा 14 मार्क्स का प्रैक्टिकल मिल जाता है। क्वेश्चन नंबर 4 जो है वो पूरा का पूरा प्रैक्टिकल है 14 मार्क्स का। क्वेश्चन नंबर 5 भी पूरा 14 मार्क्स का प्रैक्टिकल है। क्वेश्चन नंबर 6 भी पूरा प्रैक्टिकल है 14 मार्क्स का। तो सर अपना काम तो हो गया, second third fourth fifth six, पांच ही तो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने और ये 70 नंबर का प्रैक्टिकल हो गया। इवन क्वेश्चन नंबर 7 जो है वो भी पूरा पूरा प्रैक्टिकल है, केवल एक क्वेश्चन थ्योरी है, that is question number 8। तो सर क्वेश्चन नंबर 8 को आप स्किप कर दो तो आपको थ्योरी में परेशान होने की जरूरत ही नहीं है। और जो एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं स्टार्टिंग वाले 15 इंटू 2, उसमें कुछ थ्योरी कुछ प्रैक्टिकल है, और उसकी थ्योरी अटेम्प्ट करने के लिए सिंपली मैं ये कहूंगा आप अपने स्टडी मटेरियल के चैप्टर के पीछे जो एमसीक्यू गिवन होते हैं वो कर लीजिए, मोर देन सफिशिएंट है फिलहाल के लिए, क्योंकि न्यू सिलेबस है, इंस्टीट्यूट इधर उधर से नहीं, उन्हीं में से क्वेश्चन आपसे पूछेगा नॉर्मली अगर मैं बात करूं तो। तो कहीं ना कहीं मैं सिंपली ये कहना चाहूंगा कि थियोरेटिकल पोर्शन को लेकर ज्यादा परेशान ना हो। हालांकि जो आपके सिलेबस में थ्योरी टॉपिक्स है लाइक सिक्योरिटाइजेशन हो गया, डिजिटल फाइनेंस हो गया, वो हम अपनी क्लासेस में तो करवा रहे हैं, जो भी हमारे रजिस्टर्ड स्टूडेंट है उनको पता है डिजिटल फाइनेंस, सिक्योरिटाइजेशन, ये थियोरेटिकल टॉपिक्स हम अपनी क्लासेस में करवा रहे हैं, बट उसको लेकर ज्यादा परेशान ना हो कि सर इनको करना है कि नहीं करना। कर लो, एक बार रीड आउट कर लो, but exam point of view से मैं कहूं तो उसमें बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट करने की जरूरत आपको नहीं है, अगर आपका प्रैक्टिकल पोर्शन स्ट्रांग है और अगर आपने प्रैक्टिकल पोर्शन पूरा पूरा कवर किया है तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। Section A, compulsory question, question number 1, 15 MCQ of 2 marks each, choose the correct option, जिसमें पहला एमसीक्यू आपको प्रैक्टिकल देखने को मिल जाता है, वो भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन में से, जिसको आप कैपिटल बजटिंग के नाम से भी जानते हो। The IRR of a project is 10%, internal rate of return है 10% का। If the annual cash inflow after tax is 1,30,000, annual cash inflow 1,30,000 है। प्रोजेक्ट का ड्यूरेशन जो है वो 4 साल का रहेगा। क्वेश्चन की डिमांड है what is the initial investment in the project. तो जब आप internal rate of return calculate करते हो तो वहां पे आपका एक फॉर्मूला होता है present value interest factor of annuity is equal to initial cash outflow upon में एनुअल कैश इनफ्लो।
सॉल्यूशन मैंने ऑलरेडी बना रखे हैं आपके लिए ताकि आपका ज्यादा टाइम ना लूं। तो sir present value interest factor annuity at IRR का फॉर्मूला होता है इनिशियल कैश आउटफ्लो अपॉन में एनुअल कैश इनफ्लो। आपका इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न है 10% और लाइफ है इसकी 4 इयर्स की, तो 1 डिवाइडेड बाई 1.1, 4 साल का हमने एनुइटी फैक्टर निकाला जो कि 3.1699 कैलकुलेट होके आ गया, 3.1699 आ गया, is equal to initial investment आपको निकालना है और एनुअल कैश इनफ्लो आपके पास गिवन 1,30,000, अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे इनिशियल इन्वेस्टमेंट पता चल जाएगा चार लाख बारह हजार हंड्रेड, चार लाख बारह हजार सौ के अप्रॉक्स आएगा। तो your answer will be B will be your correct answer, B will be your correct answer. Second point, which of the following is or are not true, इनमें से कौन सा सही नहीं है regarding the risk adjusted investment appraisal technique. Point number 1, in the certainty equivalent method, if there is high degree of correlation between the cash flows for the entire project life, the certainty equivalent coefficient is taken as 1 for all the years. Sir coefficient 1 तो हम लेते ही नहीं है, तो this is the false. हम जानना चाह रहे हैं कौन सा ट्रू नहीं है, तो पहला ट्रू नहीं है। Second, in sensitivity analysis the impact of the changes in one or more variable on the criteria of merit is studied. Sir ऐसा तो बिल्कुल नहीं होता, मतलब सेकंड पॉइंट भी गलत है। तो कौन सा ट्रू नहीं है? पहला भी ट्रू नहीं है फिलहाल के लिए, दूसरा भी ट्रू नहीं है। तीसरा, simulation does not produce an optimal solution. Sir simulation optimal solution provide नहीं करता, but the user of the technique has to generate all possible combination of condition and constraint to choose the optimal option. Sir बिल्कुल ठीक बात है, सिमुलेशन कोई ऑप्टिमल सॉल्यूशन तो जनरेट नहीं करता है। तो तीसरा जो है this is the true statement, जबकि क्वेश्चन जानना चाह रहा था कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, तो पहला और दूसरा ट्रू नहीं है, तो your answer will be C. ये जो सॉल्यूशन मैं बता रहा हूं, आंसर बता रहा हूं, ये हमने ऑलरेडी एक पीडीएफ फाइल में यहाँ पे डाल दिए हैं। अगर आपको इस पीडीएफ फाइल का डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Mobile App का लिंक गिवन है, Mobile App आप डाउनलोड कीजिए, उसके स्टोर सेक्शन में जाइए और स्टोर सेक्शन में MQP June 2024 का आपको एक कोर्स दिखेगा, उस पे प्राइसेस लिखे हुए होंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। उस पे आप क्लिक कीजिए और कंटेंट में जाके आप एसएफएम का ये जो क्वेश्चन पेपर आपको यहाँ पे दिख रहा है ये भी आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो, और जो आपको मैं सॉल्यूशन दिखा रहा हूं यहाँ पे वो भी आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हो, कोई चार्जेस नहीं है इसके। Third point, Again a practical, given expected value of profit without perfect information 1600। कहते हैं जब हमारे पास परफेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं है तो प्रॉफिट की वैल्यू है 1600 and the expected value of perfect information 300 और परफेक्ट इंफॉर्मेशन की वैल्यू है 300, तो फिर बताओ एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ प्रॉफिट कितना होगा विद परफेक्ट इंफॉर्मेशन। तो सर 1600 तो विदाउट परफेक्ट इंफॉर्मेशन है, 300 रुपए परफेक्ट इंफॉर्मेशन की वैल्यू है, तो विद परफेक्ट इंफॉर्मेशन हो गया 1600 और 300 1900 रुपए। B will be your correct answer 1900। B will be your correct answer 1900। Point number 4, the type of lease that includes a third party a lender is called as which of the following. कहते हैं इनमें से कौन सा ऐसा टाइप ऑफ लीज है जिसमें एक थर्ड पार्टी लेंडर भी होता है। सर लेवरेज्ड लीज होता है जिसमें आपको एक थर्ड पार्टी लेंडर के नाम से भी देखने को मिलती है। Point number five, fifth, the current price is rupee hundred, P zero पता चल गया आपको सौ रुपए है। रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न 20% आपको के ई पता चल गया 20% है। डिविडेंड पेड कर रहे हो आप तीन रुपए on share of face value दस रुपए, दस रुपए की फेस वैल्यू है, तीन रुपए का डिविडेंड है D. What is the expected growth rate बताओ कितना होगा। तो सर सिंपल पी जीरो का फॉर्मूला होता है डी वन अपॉन में के ई माइनस जी, जिसको सॉल्व करके आप इजीली यहाँ पे जी कैलकुलेट कर सकते हो। फॉर्मूला लगाया P zero is equal to D one upon में K E minus G. P zero question में गिवन था हंड्रेड रुपीज का लिख दिया, डी वन तीन रुपए, के ई ट्वेंटी परसेंट माइनस जी, तो जी यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं तो सर ये सेवनटीन परसेंट कैलकुलेट होके आ रहा है, तो your final answer will be D seventeen percent. D will be your correct answer seventeen percent. पहले जो पांच एमसीक्यू थे उसमें आपको तीन एमसीक्यू प्रैक्टिकल मिल गए और दो थ्योरी देखने को मिल रहे हैं। Next point number six, in the bull market, bull market the stock prices are increasing, each peak is higher than the previous peak, each bottom is higher than the previous bottom, या both B and C. Sir bull market में आपको each peak higher than previous peak देखने को मिलता है और each bottom higher than previous bottom देखने को मिलता है, तो D will be your correct answer, both B and C. Next seventh MCQ, Mister X expect 20% return from his investment. K, the dividend from the stock is 2, dividend 2 रुपए, and the present price is 50, present price है 50 का। What should be the future price of the stock? तो सर अगर आपको फ्यूचर प्राइस निकालना है, P1 निकालना है, तो फॉर्मूला होता है P0 into one plus K minus में D1। तो P1 is equal to P0 है 50 into 1 plus 20% माइनस में 2।
P1 is equal to P0 into 1 plus K minus D1, P0 given है 50, 1 प्लस के का रेट है 20%, डिविडेंड है 2 रुपए, तो ये आपका फाइनल प्राइस आएगा 58। 58 will be your correct answer. B will be your correct answer. B will be your correct answer. Next eighth, YTM yield to maturity is same as NPV, IRR, geometric mean, both B and C. तो सर यील्ड टू मैच्योरिटी जो है वो आईआरआर की तरह भी कैलकुलेट हो सकता है, तो ज्योमेट्रिक मीन की तरह भी कैलकुलेट किया जा सकता है। तो 8 का आंसर होगा आपका D, both B and C, both B and C. Next 9, कहते हैं अगर हमारे पास ओपनिंग यूनिट 1,25,000 हो, हमने सब्सक्राइब कर ली 2 लाख, तो 1,25,000 प्लस 2 लाख हमारे पास 3,25,000 यूनिट हो गई। यूनिट रिडीम कर दी 50,000, 3,25,000 में से 50,000 आपने रिडीम कर दी तो बच गई 2,75,000 यूनिट। तो क्लोजिंग यूनिट कितनी होगी sir? B will be your correct answer, 2,75,000 unit आपके पास क्लोजिंग यूनिट्स में रहेगी। Next 10, a portfolio comprises two securities and the expected return on them is 12% और 16% का रिटर्न आएगा। आपको पोर्टफोलियो का रिटर्न बताना है अगर पहली सिक्योरिटी 40% है तो सर सिंपल सी बात है 12 का 40% होगा और सेकंड जो सिक्योरिटी उस पर रिटर्न 16 है और ऑटोमेटिकली वो कितना बच गया, 60% बच गया। तो 12 चौको 48 होता है 4.8 और ये आ गया 9.6, 14.4% will be your final answer. 14.4% C will be your correct answer, final answer. Next 11th, an investor buys 100 shares of a sugar mill at rupee 210 per share. एक इन्वेस्टर ने 100 शेयर खरीद लिए 210 के हिसाब से। And the same time write a September 250 call at a premium of 20 per share. 20 रुपए का प्रीमियम लेकर एक कॉल ऑप्शन लिखकर दे दिया 250 के हिसाब से एक्सपायरेशन डेट पे। अब कहते हैं अगर एक्सपायरेशन डेट पे 280 रुपए का प्राइस हो गया तो नेट गेन या लॉस क्या होगा? तो देखो सिंपल सी बात है, 210 रुपए का शेयर आपने खरीदा था, लास्ट में 280 हो गया तो 70 रुपए का तो ये फायदा हो गया। देन आपने क्या किया था, एक कॉल ऑप्शन लिखकर दिया था, अगर आप कॉल ऑप्शन लिख के देखते हो तो आपको प्रीमियम मिलता है, तो 20 रुपए का आपको प्रीमियम मिलेगा। लेकिन 280 रुपए का आइटम ऑप्शन के अकॉर्डिंगली आपको 250 में देना पड़ेगा, तो आपको 30 रुपए का यहाँ पे नुकसान होगा। तो 70 और 20 90 का फायदा है और 30 का नुकसान है, तो नेट जो गेन होगा वो होगा 60 rupee per share. C will be your correct answer, 60 will be the correct answer.
Next 12, with respect to capital market theory, with respect to capital market theory the average beta of all assets in the market is. तो सर जो मार्केट होता है हमें पता है मार्केट का बीटा तो 1 ही होता है, तो B will be your correct answer, equal to 1, equal to 1, equal to 1। Next 13 forex में से the United States dollar is selling in India at 45.20। US dollar India में चल रहा है 45.20, मतलब रुपी पर डॉलर है 45.2, एक डॉलर मतलब 45.2। अगर interest rate for a 6 month borrowing in India is 10% and the corresponding rate in USA 4%। India में इंटरेस्ट रेट 10% का है, यूएसए में 4%। ध्यान देना पीरियड जरूर लिखा हुआ होता है 6 महीने 3 महीने, लेकिन ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होते हैं ये हमेशा पर एनम होते हैं। तो मतलब ये 10% जो है वो 6 महीने के लिए 5% कंसीडर किया जाएगा और यूएसए का जो रेट है 4% वो 6 महीने के लिए 2% कंसीडर किया जाएगा। What would be the forward rate, premium या डिस्काउंट? आपको बताना है कि फॉरवर्ड प्रीमियम पे है या डिस्काउंट पे है जो भी आपका फॉरवर्ड रेट होगा। तो सर इसके लिए हमारा फॉर्मूला होता है, हम आईआरपीटी यूज करते हैं इसके लिए, इंटरेस्ट रेट पैरिटी थ्योरी, जिसका फॉर्मूला होता है forward rate divide by spot rate is equal to 1 plus periodic interest rate divide by 1 plus periodic interest rate. Forward rate मैं ले रहा हूं यहाँ पे रुपी पर डॉलर, क्योंकि स्पॉट रेट गिवन है रुपी पर डॉलर अपने पास, तो जो रुपी है उसका इंटरेस्ट रेट न्यूमरेटर में आएगा और डॉलर का डिनोमिनेटर में आएगा। फॉरवर्ड रेट अपने को कैलकुलेट करना है, स्पॉट रेट क्वेश्चन में गिवन था 45.2 इज इक्वल टू, इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट 10% है लेकिन अपने को 6 मंथ के लिए कैलकुलेशन करनी है, तो सर 6 मंथ के लिए 10% हो जाएगा 5%। तो मैंने लिख दिया 1 प्लस 0.10 इंटू 6 अपॉन में 12 करोगे तो ये 5%। यूएसए का रेट है 4%, तो 1 प्लस 0.04 इंटू 6 अपॉन में 12 करोगे 2% आ जाएगा। 45.2 इंटू 1.05 और एफ आर इंटू 1.02, इसको सॉल्व किया तो फॉरवर्ड रेट आया 46.53। सर स्पॉट रेट आपका 45.2 जो कि फॉरवर्ड में देखने को मिलेगा 46.53, तो 46.53 minus 45.2 divided by spot rate into 100 किया, लेकिन ये 6 महीने का रेट आएगा, लेकिन अपने को जो रेट बताने होते हैं वो हमेशा एनुअली निकलते हैं, तो मल्टीप्लाई बाय 12 अपॉन में 6 कर दिया तो दैट विल बी 5.88%। इसका पीडीएफ आप हमसे डिमांड कर सकते हो। डिमांड भी क्या करना है, Mobile App पे जाकर सीधा सीधा आप डाउनलोड कर लीजिए। B will be your correct answer 5.88%। Fourteenth MCQ, plain vanilla interest rate swaps involved fixed to fixed, fixed to floating, floating to floating या करेंसी। तो सर प्लेन वनीला में फिक्स्ड टू फ्लोटिंग होता है, एक पार्टी फिक्स्ड रेट पे होती है, दूसरी पार्टी फ्लोटिंग पे होती है, उन दोनों में ट्रांजेक्शन करा के स्वैपिंग की जाती है। और लास्ट जो एमसीक्यू है 15, that is tenure index, the portfolio risk premium है 12%, and the standard deviation of market and the portfolio of 4 and 3। Market का स्टैंडर्ड डेविएशन है 4, पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन है 3। बीटा जो है वो 1.5 है। टेन्योर इंडेक्स बताओ, तो सर टेन्योर जो है उसको स्टैंडर्ड डेविएशन से कोई मतलब ही नहीं होता, उनका सिंपल फॉर्मूला होता है risk premium divided by beta. तो 12 अपॉन में 1.5 करोगे, your answer will be B 8। Tenure को स्टैंडर्ड डेविएशन से कोई मतलब नहीं होता, वो तो सीधा सीधा फॉर्मूला बताते हैं रिस्क प्रीमियम अपॉन में बीटा वैल्यू। तो 12 अपॉन में 1.5, 8 will be your correct answer. तो इस तरीके से आपको सेक्शन ए में 15 एमसीक्यू दिए गए 2 2 मार्क्स के। अब अगर मैं इसमें प्रैक्टिकल थ्योरी का थोड़ा सा एनालिसिस आपको कराऊं तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9। सर 9 क्वेश्चन तो प्योर प्रैक्टिकल है, मतलब कैलकुलेशन बेस्ड। 9 क्वेश्चन तो प्योर प्रैक्टिकल है, कैलकुलेशन बेस्ड। इसके अलावा ये वाला क्वेश्चन भी आप थ्योरी नहीं बोल सकते क्योंकि हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करते वक्त ही पढ़ते हैं मार्केट का बीटा 1 होता है, तो इसको भी आप प्रैक्टिकल कह सकते हो। 10, 10 प्रैक्टिकल है। इसके अलावा वाईटीएम जो है इसका भी हमें पता होता है इन्वेस्टमेंट डिसीजन में सर आईआरआर, ज्योमेट्रिक मीन ये सब अप्लाई होता है। चलो फिर भी मैं इसको कंसीडर नहीं करता प्रैक्टिकल में, बट फिर भी we can say sir 10 question practical है, 5 थ्योरी है। इसका मतलब ये है 90 मार्क्स का प्रैक्टिकल पेपर हम अटेम्प्ट कर सकते हैं, 20 नंबर का एमसीक्यू और 70 मार्क्स का सेक्शन बी में, और 10 नंबर का अपने को थ्योरी एमसीक्यू अटेम्प्ट करना है। उसके लिए मैं अगेन बार बार कहूंगा आपके स्टडी मटेरियल के चैप्टर के पीछे, हर चैप्टर के पीछे जो एमसीक्यू गिवन है वो आप कर लोगे तो भी आप इजीली चीजों को अटेम्प्ट कर पाओगे। 100 में से 100 नंबर आप एसएफएम के अंदर लेकर आ सकते हो अगर आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है प्रैक्टिकल को लेकर ज्यादा, और थ्योरिटिकल भी आप अगर स्मार्ट स्टडी करते हो थ्योरी में तो आप लेकर आ सकते हो। अदरवाइज देखो थ्योरी पढ़ने को कितनी भी पढ़ लो, एसएफएम की थ्योरी की कोई लिमिट नहीं है, बट एसएफएम की थ्योरी में टाइम वेस्ट करने का बहुत ज्यादा कोई बेनिफिट भी नहीं। प्रैक्टिकल तो करना ही करना पड़ेगा, और प्रैक्टिकल में मैं ये कहूंगा प्रैक्टिकल में अपने को सब कुछ आना चाहिए, कुछ भी ऐसा नहीं होना चाहिए जो अपने को प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ना आता हो, तो बहुत अच्छे मार्क्स आप एसएफएम के अंदर स्कोर कर सकते हो। इसके बाद अगर हम सेक्शन बी की तरफ बढ़ते हैं तो सेक्शन बी में अपने को 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं 7 में से। हर क्वेश्चन 14 14 मार्क्स का है, जिसमें दो दो पार्ट बना दिए 7 7 मार्क्स के। अगेन मैं कहूंगा इसमें केवल और केवल एक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 थ्योरी है, बाकी सारा का सारा प्रैक्टिकल है। तो आप इजीली इसमें 70 आउट ऑफ 70 स्कोर कर सकते हो सेक्शन बी में।
क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है, क्वेश्चन नंबर सेकंड को दो पार्ट में डिवाइड किया गया। पार्ट ए जो कि इन्वेस्टमेंट डिसीजन में से सेवन मार्क्स का क्वेश्चन दिया गया, और पार्ट बी जो है वो लीजिंग डिसीजन में से सेवन मार्क्स का आपको क्वेश्चन दे दिया। Question number two A, X limited, an existing profit making company, is planning to introduce a new product with a projected life of 8 years. एक कंपनी है एक्स लिमिटेड, एग्जिस्टिंग अगर बात करोगे प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, और वो प्लान कर रही है कि हम एक नया प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे जिसकी लाइफ 8 साल की होगी। क्वेश्चन 8 साल तक चलेगा। इनिशियल इक्विपमेंट की कॉस्ट होगी 120 लाख और additional equipment costing rupee 10 lakh will be needed at the beginning of the third year. Beginning of third year का मतलब होता है end of the second year. Second year के एंड में, दैट इज थर्ड ईयर के बिगिनिंग में 10 लाख रुपए की एडिशनल इक्विपमेंट की कॉस्ट आएगी। तो ये 120 लाख रुपए आपका इनिशियल कैश आउटफ्लो है, और ये जो 10 लाख है वो हम सेकेंड ईयर के एंड में एडजस्टमेंट करेंगे। At the end of 8 years the original equipment will have resale value equivalent to the cost of removal. कहते हैं जो इक्विपमेंट इनिशियल होगा उस वो जितने में बिकेगी उतना ही उसको हटाने का खर्चा आएगा, मतलब अपनी जेब में कुछ नहीं आने वाला। But the additional equipment would be sold for rupee 1 lakh, लेकिन ये जो एडिशनल इक्विपमेंट है वो आपका 1 लाख रुपए में बिक जाएगा। ये हम यूज करेंगे डेप्रिसिएशन की कैलकुलेशन के लिए। 120 लाख पे 8 साल का डेप्रिसिएशन लग जाएगा और ये जो 10 लाख है इस पे 6 साल का डेप्रिसिएशन लगेगा, क्योंकि सेकंड ईयर के एंड में और थर्ड ईयर के बिगिनिंग में आपको इसको खरीदा है। Working capital of rupees 15 lakh will be needed, 15 lakh रुपए की वर्किंग कैपिटल की जरूरत होगी जो हम इनिशियल कैश आउटफ्लो में डाल देंगे। The 100% capacity of the plant is of 4 lakh units per annum, 4 lakh unit बनाने की आपकी कैपेसिटी है, लेकिन but the production and sales volume expected are as under. पहले साल में आप 20% मतलब 4 लाख का 20% 80,000 यूनिट बनाओगे। सेकेंड ईयर में 30% बनाओगे तो 1,20,000 यूनिट बना लोगे। तीसरे, चौथे और पांचवें साल में 4 लाख का 75% मतलब 3-3 लाख यूनिट बनाओगे, और 6, 7, 8 में 50% मतलब 2-2 लाख यूनिट आप बनाने वाले हो। A sale price of rupee 100 per unit with a profit volume ratio of 60% is likely to be obtained. तो 100 रुपए का 60%, 60 रुपए का आप कंट्रीब्यूशन पर यूनिट कमा सकते हो, मतलब 40 रुपए पर यूनिट आपकी वेरिएबल कॉस्ट है। फिक्स्ड कॉस्ट की बात करें तो fixed operating cash cost are likely to be 16 lakh per annum आपकी फिक्स्ड कॉस्ट रहेगी।
In addition to this the advertisement expenditure, advertisement expenditure will have to be incurred as under. आपके एडवर्टीजमेंट के खर्चे होंगे पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, सिक्स, सेवन, एट ईयर में, आपको अलग-अलग बता दिए। टैक्स का रेट आपको 40% अप्लाई करना है, डेप्रीशिएशन के लिए एसएलएम मेथड अप्लाई करना है जो कि टैक्स के लिए भी वैलिड है, और 15% आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल का रेट लेते हुए हमें बताना है कि should the project be accepted. आप देख सकते हो क्वेश्चन में एक्सेप्टेंस के लिए किसी मेथड का नाम तो गिवन है नहीं, तो हम एनपीवी टेक्निक यूज करके चलेंगे। एनपीवी टेक्निक यूज करने से पहले हम तीन चीजें कैलकुलेट कर लेते हैं, initial cash outflow, annual cash inflow और टर्मिनल कैश इनफ्लो। इसका सॉल्यूशन मैंने आपके लिए ऑलरेडी बना लिया है। तो सबसे पहले इनिशियल कैश आउटफ्लो की बात करें तो दो फिगर्स है सर, 120 लाख रुपए का इक्विपमेंट और 15 लाख रुपए का वर्किंग कैपिटल, 135 लाख रुपए, 135 लाख जो है वो आपकी यहाँ पे कॉस्ट होने वाली है। 135 लाख जो है वो आपका इनिशियल कैश आउटफ्लो आने वाला है। इसके बाद अगर एनुअल कैश इनफ्लो की तरफ चलें तो आप देख सकते हो यहाँ पे फर्स्ट ईयर अलग है, सेकंड ईयर अलग है, 3 टू 5 सेम फिगर्स है, 6 टू 8 सेम फिगर है और एक पर्टिकुलर। तो पांच कॉलम में आप अपना स्टेटमेंट बना सकते हो एनुअल कैश इनफ्लो का। Year 1 to 8 particulars, first year, second year, 3 4 5 year, 6 7 8। और मैंने ब्रैकेट में यहाँ पे नंबर ऑफ यूनिट लिख दी है जो मैंने यहाँ पे कैलकुलेट की थी, 80,000, 1 लाख, 20,000, 3 लाख और 2 लाख यूनिट। सबसे पहले आप यहाँ पे कंट्रीब्यूशन ले सकते हो क्योंकि क्वेश्चन ने सीधा सीधा बोला था कि 100 रुपए का 60% मतलब 60 रुपए का कंट्रीब्यूशन है, तो contribution at the rate of 60 per unit लिख दिया, 80,000 into 60, 1,20,000 into 60, 3 lakh into 60, 2 lakh into 60 आपका कंट्रीब्यूशन आ गया। कंट्रीब्यूशन में से आप माइनस करते हो फिक्स कॉस्ट, 16 लाख रुपए की फिक्स कॉस्ट माइनस कर दोगे, 16 लाख रुपए की फिक्स कॉस्ट माइनस कर दोगे। साथ में मैंने यहाँ पे डेप्रिसिएशन भी माइनस किया है। डेप्रिसिएशन की अगर बात करें तो ये जो 120 लाख रुपए है इसकी 8 साल की लाइफ है, कुछ मिलना नहीं है। तो सर 120 साल, 120 लाख को 8 साल में डेप्रिशिएट करने का मतलब 15-15 लाख रुपए। तो पहले और दूसरे साल में तो ये 15-15 लाख रुपए का डेप्रिसिएशन रहेगा। तीसरे साल में 15 लाख वाला डेप्रिसिएशन तो हो गई, लेकिन साथ में आपने लगा दिए हैं 10 लाख रुपए जिसको बेचकर 1 लाख मिल जाएगा। तो सर 10 लाख 6 साल की लाइफ बची है, माइनस हो गया 1 लाख साल्वेज वैल्यू, डिवाइड बाई 6 साल बचे हैं तो 1.5 लाख रुपए ही हो गया। तो 15 लाख का डेप्रिसिएशन इस पे लग रहा था, 1.5 लाख का इस पे, तो टोटल हो गया 1650। तो आगे आपका डेप्रिसिएशन चलेगा 1650, 1650, 16,50,000 और 16,50,000 का आपका डेप्रिसिएशन चलेगा। डेप्रिसिएशन की कैलकुलेशन मैंने आगे आपको यहाँ पे शो कर दी है।
इसके बाद आपका एक एडवर्टीजमेंट का खर्चा भी था 30 15 10 4, तो कॉपी पेस्ट करना है 30 लाख 15 लाख 10 लाख 4 लाख। आप अपना अर्निंग बिफोर टैक्स पे पहुंच जाओगे। अर्निंग बिफोर टैक्स में से माइनस करोगे tax at the rate of 40%, tax minus कर दिया एट द रेट ऑफ 40%, तो हम अपना अर्निंग आफ्टर टैक्स पे पहुंच गए। अर्निंग आफ्टर टैक्स में आप डेप्रिसिएशन एड बैक करते हो तो इसमें डेप्रिसिएशन की जो फिगर आपने ऊपर माइनस करी है वो एड बैक कर लेंगे। इसके अलावा जैसा कि मैंने कहा कि ये जो 10 लाख रुपए ये सेकंड ईयर के एंड में आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो सेकंड ईयर में से ये 10 लाख रुपए माइनस कर दो, अकॉर्डिंगली आप अपना एनुअल कैश इनफ्लोज पे पहुंच जाओगे। टर्मिनल की अगर मैं बात करूं तो टर्मिनल में 1 लाख रुपए तो ये मिलेंगे, साथ में आप 15 लाख का वर्किंग कैपिटल रिलीज करा लोगे तो 16 लाख रुपए आपका टर्मिनल कैश इनफ्लो आएगा। एनपीवी कैलकुलेट करने के लिए आपको present value of cash inflows की जरूरत पड़ती है, तो present value of cash inflow का मैंने स्टेटमेंट यहां पे बना दिया है। ईयर अलग अलग ही लिए मैंने 1 2 3 4 5 6 7 8, फिगर्स कॉपी कर लिए यहां से। फर्स्ट ईयर में 2 लाख, सेकेंड ईयर में 20 लाख 60,000, 3 4 और 5 ईयर में 99 99 99, देन 6 7 ईयर में 66 60 66 60, और जो एट्थ ईयर है उसमें 66 60 तो आएगा ही, साथ में टर्मिनल भी आएगा, तो ये 16 लाख भी इसमें ऐड कर दिया है, तो एट्थ ईयर में ये फिगर आ जाएगी। इसी वजह से मैंने क्या किया, अलग अलग ही ले लिए, क्योंकि मैं अगर चाहता तो 3 टू 5 सेम ले सकता था, 6 टू 7 एक साथ ले सकता था। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर 15% के अप्लाई करने थे, कॉस्ट ऑफ कैपिटल का रेट 15% था, तो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर अप्लाई कर दिया 15% के। आप कैलकुलेटर में चाहो तो 1 डिवाइड बाई 1.15 करके ईच ईयर का फैक्टर कैलकुलेट कर सकते हो। मल्टीप्लाई करके टोटल किया तो यह आया two crore two crore sixty nine lakh six thousand six hundred forty two. This is the present value of cash inflow. लेकर आया एनपीवी का फॉर्मूला लिखा, present value of cash inflow minus initial cash outflow, और initial cash outflow as per question हमने कैलकुलेट किया था 135 लाख, माइनस किया तो ये पॉजिटिव आया, और पॉजिटिव आया तो हम कहते हैं प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। सेम क्वेश्चन मैंने आपको अपनी क्लासेस में इन्वेस्टमेंट डिसीजन के चैप्टर में कराया, same question without any figure change. ये क्वेश्चन हमने ऑलरेडी डिस्कस करा हुआ है अपनी क्लासेस में। इसके बाद अगर हम क्वेश्चन नंबर 2 के पार्ट बी की तरफ बढ़े तो सर क्वेश्चन नंबर 2 का जो बी पार्ट है वो लीजिंग डिसीजन के चैप्टर में से 7 मार्क्स की वेटेज का दिया गया। Question number 2 part B, Beta Limited is considering the acquisition of a personal computer costing rupee 50,000. एक कंपनी है बीटा लिमिटेड, इनको एक पर्सनल कंप्यूटर की जरूरत है जो पचास हजार रुपए में इनको मिल सकता है। The effective life of the computer is expected to be 5 year. इसकी लाइफ 5 साल रहेगी। The company plan to acquire the same either by borrowing rupee 50,000 from its banker at 15% interest per annum या फिर ऑन लीज। कंपनी अब सोच रही है, एक तो ऑप्शन कंपनी के पास ये है कि हम पचास हजार रुपए का लोन ले लेते हैं, 15% रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करते हैं और ये कंप्यूटर खरीद लेते हैं, या फिर ये कंप्यूटर हम लीज पे ले लेते हैं खरीदने के बजाय। The company wishes to know the lease rental to be paid annually which match the loan option. Question हमसे जानना चाह रहे हैं कितना लीज रेंट पे किया जाए ताकि वो लोन ऑप्शन के साथ मैच कर जाए, मतलब दोनों में हमारी जो कॉस्टिंग वो सेम हो। The following further information is provided to you. The principal amount of loan will be paid in 5 annual equal instalment. Sir जो प्रिंसिपल अमाउंट होगी उसको हम इक्वल इंस्टॉलमेंट में पे करने वाले हैं। जो प्रिंसिपल अमाउंट होगी उसको हम यहाँ पे इक्वल इंस्टॉलमेंट में पे करने वाले हैं। मतलब पचास हजार रुपए का अगर लोन होगा तो हर साल हम दस दस हजार रुपए पे करने वाले हैं। Interest, lease rental, principal repayment, ये जो भी पेमेंट है वो कब पे होंगे? Are to be paid on the last day of each year. ठीक है। The full cost of the computer पचास हजार रुपए will be return off over the effective life of computer on the straight line basis and the same will be allowed for tax purpose. मतलब डेप्रिसिएशन होने वाला है दस दस हजार रुपए का, दस दस हजार रुपए का डेप्रिसिएशन होने वाला है, दस हजार रुपए का डेप्रिसिएशन होने वाला है। और टैक्स की मैं बात करूं तो company's effective tax rate is 40%। Sir अगर डेप्रिसिएशन दस हजार रुपए होगा, 40% टैक्स, तो इसका मतलब अपने को हर साल चार चार हजार रुपए की टैक्स सेविंग होने वाली है। तो आप टैक्स सेविंग ऑन डेप्रिसिएशन लिख सकते हो चार हजार रुपए। The computer will be sold for rupees 1700 at the end of fifth year. पांचवें साल के एंड में कंप्यूटर बिक जाएगा 1700 में, जो आपका प्रॉफिट ही होगा क्योंकि आपने राइट ऑफ तो पूरा कर दिया था। And the commission on such sale is 9% on sale value. Sir 1700 रुपए में बिकेगा बट अपनी जेब में 1700 नहीं आएगा क्योंकि 9% आपका कमीशन चला गया, तो पंद्रह सौ सैंतालीस रुपए अपनी जेब में आएगा। और जो पंद्रह सौ सैंतालीस रुपए अपनी जेब में आएगा उस पर आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। पंद्रह सौ सैंतालीस का 40% आपको टैक्स देना पड़ेगा 619 रुपए का।
छह सौ उन्नीस रुपए का। क्वेश्चन वही चाहता है जो ऊपर बोला था, नीचे दोबारा बोला है। You are required to compute the annual lease rental payable by Beta Limited which will result in indifference to the loan option. Indifference to the loan option कह दो, मैच द लोन ऑप्शन कह दो, एक ही बात है। तो सर हम इसके लिए दो कैलकुलेशन करते हैं। सबसे पहले अगर हम लोन लेकर इस कंप्यूटर को खरीदे तो हमारी कॉस्ट क्या होगी? तो इसके लिए हम present value of cash outflow का स्टेटमेंट बनाते हैं in case of loan option. Already मैंने सॉल्यूशन आपके लिए बनाया हुआ है। पांच साल का कंप्यूटर है तो कॉलम लेने पड़ेंगे छह, पर्टिकुलर्स वन टू थ्री फोर फाइव। Sir सबसे पहले क्वेश्चन ने कहा था पचास हजार का जो लोन है प्रिंसिपल इक्वल अमाउंट में जाएगा, तो दस दस हजार रुपए आपको पेमेंट करना है, दस दस हजार आपको पेमेंट करना है। साथ में आप इंटरेस्ट भी पे करोगे, तो सबसे पहले इंटरेस्ट का रेट क्या है, पंद्रह परसेंट। सर पहले तो पचास हजार का लोन है तो पचास हजार का पंद्रह परसेंट आपको सेवेंटी फाइव हंड्रेड का इंटरेस्ट देना पड़ेगा। फिर आपने दस हजार रुपए लौटा दिए तो चालीस हजार का पंद्रह परसेंट देना पड़ेगा, छह हजार। फिर दस हजार लौटा दिए तो सर तीस हजार का पंद्रह परसेंट पैंतालीस सौ। फिर दस हजार लौटा दिए तो बीस हजार का पंद्रह परसेंट तीन हजार। फिर दस हजार लौटा दिए तो दस हजार का पंद्रह परसेंट पंद्रह सौ। इसके अलावा जब आप इंटरेस्ट पे करते हो तो इस पे आपको टैक्स सेविंग मिल जाती है। टैक्स का रेट चालीस परसेंट है तो पचहत्तर सौ का चालीस परसेंट तीन हजार टैक्स बेनिफिट, छह हजार का चालीस परसेंट चौबीस सौ रुपए टैक्स बेनिफिट, पैंतालीस सौ का चालीस परसेंट अट्ठारह सौ रुपए टैक्स बेनिफिट, तीन हजार का चालीस परसेंट बारह सौ रुपए का टैक्स बेनिफिट और पंद्रह सौ का चालीस परसेंट छह सौ का टैक्स बेनिफिट। इक्विपमेंट आपका है, कंप्यूटर आपका है, डेप्रिसिएशन क्लेम करोगे पचास हजार को राइट ऑफ कर देना है पांच साल में, दस दस हजार रुपए का डेप्रिसिएशन लगेगा। लेकिन सर हम यहाँ पे present value of cash outflow निकाल रहे होते हैं, डेप्रिसिएशन पे केवल टैक्स सेविंग हम क्लेम करते हैं। दस हजार का डेप्रिसिएशन होगा, चालीस परसेंट का टैक्स रेट है, तो हर साल आपको चार चार हजार रुपए की टैक्स सेविंग मिल जाएगी ऑन डेप्रिसिएशन। लास्ट में जाके आप इस एसेट को बेचने वाले हो कितने में, सत्रह सौ में, जिसमें नौ परसेंट कमीशन चला जाएगा, तो आपकी जेब में आएगा पंद्रह सौ सैंतालीस। लेकिन ये पंद्रह सौ सैंतालीस आपका बेनिफिट है, जिसकी वजह से इस पे चालीस परसेंट छह सौ उन्नीस रुपए का आपको फिफ्थ ईयर के एंड में टैक्स पे करना पड़ेगा। अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे आपके हर साल के कैश आउटफ्लो पता चल जाएंगे। ये जो कैश आउटफ्लो अपने को चाहिए इसकी प्रेजेंट वैल्यू, तो सर प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट कर लो इसकी, इसको मल्टीप्लाई कर लो present value factor at the rate of. Sir question में कोई कॉस्ट ऑफ कैपिटल का रेट तो है नहीं, पंद्रह परसेंट का पंद्रह परसेंट, अच्छा कॉस्ट ऑफ कैपिटल का रेट गिवन है यहाँ पे नौ परसेंट, चलो ठीक है, नौ परसेंट कॉस्ट ऑफ कैपिटल का रेट गिवन है, तो present value factor at the rate of nine percent, present value factor at the rate of nine percent, factor apply करके मल्टीप्लाई कर दिया तो ये present value of cash outflow of each year आ गया। एडिशन कर लोगे तो आपको लोन ऑप्शन में present value of cash outflow पता चल जाएगा।
अगर मैं लीज पे लेता हूं तो सर मुझे लीज रेंट पे करना पड़ेगा, कितना तो हमें पता तो है नहीं कितना, तो हम इसको एक्स अज्यूम कर लेते हैं। और फैक्टर सर पांच साल के फैक्टर का एडिशन, तो ये present value of lease rent आपको पता चल जाएगा। जब आप लीज रेंट पे करोगे तो उस पर आपको टैक्स बेनिफिट मिल जाएगा चालीस परसेंट, तो इसका चालीस परसेंट ये आपका टैक्स बेनिफिट हो जाएगा। तो present value of cash outflow in lease option that will be this one. Question का मैच करवाना है तो two point triple three seven six X को डबल थ्री एट थ्री एट के इक्वल रख दो और इक्वल रख के एक्स सॉल्व कर लो, आपको आपका आंसर पता चल जाएगा। ये सारी वर्किंग है, इंटरेस्ट की वर्किंग है, ये इक्वल रख के कैलकुलेशन कर दिया चौदह हजार पांच सौ रुपए। सर अगर ईच ईयर लीज रेंटल पे किया जाए फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो जो हमारी लीज के केस में कॉस्ट आएगी that cost will be in the same in loan option. आप दोनों में से कोई भी ऑप्शन अडॉप्ट कर सकते हो, और जब हम दोनों में से कोई ऑप्शन अडॉप्ट कर सकते हैं तो इसी को तो इन डिफरेंस बोला जाता है। सेम क्वेश्चन हमने अपनी क्लासेस में ऑलरेडी करा हुआ है, सेम फिगर्स, सब कुछ सेम। लीज के चैप्टर में आप जाके चेक कर सकते हो, जो भी हमारे रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं, ये सेम क्वेश्चन हम अपनी क्लासेस में ऑलरेडी कर चुके हैं, बिल्कुल सेम, कोई एक सिंगल फिगर में भी डिफरेंस नहीं था। इसके बाद अगर आप क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हो तो क्वेश्चन नंबर थ्री को भी दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, पार्ट ए सेवन मार्क्स और part B seven marks. Part A जो है वो रखा गया इवेल्युएशन ऑफ रिस्की प्रपोजल में से, और पार्ट बी जो है वो रखा गया आपका पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में से, security analysis and portfolio management में से। Question number three A, question number three A, a company is considering two mutually exclusive project X and Y. Project X की कॉस्ट होगी तीन लाख रुपए और प्रोजेक्ट वाई की कॉस्ट होगी तीन लाख साठ हजार। इनिशियल कैश आउटफ्लो पता चल गया आपको एक्स और वाई के। You have been given below the NPV probability distribution for each project. आपको यहां पे एनपीवी गिवन है हर एक प्रोजेक्ट के एस्टिमेशन विद their probability, मतलब प्रोजेक्ट एक्स से आपको तीस हजार का एनपीवी मिल सकता है, प्रोबेबिलिटी पॉइंट वन है, सिक्सटी थाउजेंड मिल सकता है, प्रोबेबिलिटी पॉइंट फोर है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट फोर, और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट वन है। सिमिलरली प्रोजेक्ट वाई से आपको थर्टी थाउजेंड का एनपीवी मिल सकता है, प्रोबेबिलिटी पॉइंट टू रहेगी, सिक्सटी थाउजेंड का एनपीवी जनरेट हो सकता है, प्रोबेबिलिटी पॉइंट थ्री रहेगी, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का एनपीवी मिल सकता है, प्रोबेबिलिटी पॉइंट थ्री रहेगी, और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का एनपीवी मिल सकता है, प्रोबेबिलिटी पॉइंट टू रहेगी।
क्वेश्चन क्या चाहते हैं? क्वेश्चन चाहते हैं compute the expected NPV of project X and Y. Project X और वाई का एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना है। Then compute the risk attach to each project, और रिस्क का मतलब है स्टैंडर्ड डेविएशन आपको कैलकुलेट करना है। Which project do you consider riskier, कौन सा प्रोजेक्ट ज्यादा रिस्कियर है बताओ और क्यों, जिसका स्टैंडर्ड डेविएशन ज्यादा है वो। और कंप्यूट द प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स भी आपको लास्ट में निकाल के बताना है। इसका सॉल्यूशन भी आपके लिए मैंने ऑलरेडी बना लिया है। तो प्रोजेक्ट एक्स, सबसे पहले हम यहां पे एक्सपेक्टेड एनपीवी और स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट कर लेते हैं। तो सर एनपीवी कॉपी करो, प्रोबेबिलिटी कॉपी करो। एनपीवी कॉपी किया और इसकी प्रोबेबिलिटी कॉपी कर ली। सिंपली आपको एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालने के लिए एनपीवी को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके समअप करना होता है। Thirty thousand two point one, sixty thousand two point four, one lakh twenty thousand two point four, one lakh fifty thousand two point one, इन चारों अमाउंट का टोटल कर लोगे आपको आपका एक्सपेक्टेड एनपीवी पता चल जाएगा, एक्सपेक्टेड एनपीवी पता चल जाएगा। इसके बाद आपको रिस्क चाहिए, दैट इज स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए हम क्या करते हैं, डेविएशन फ्रॉम एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालते हैं। सर तीस हजार minus ninety thousand minus sixty thousand, sixty thousand minus ninety thousand minus thirty thousand, one lakh twenty thousand minus ninety thousand positive thirty thousand और one lakh fifty thousand minus ninety thousand positive sixty thousand. इसका स्क्वायर कर लो, माइनस सिक्सटी थाउजेंड का स्क्वायर, माइनस थर्टी थाउजेंड का स्क्वायर, थर्टी थाउजेंड का स्क्वायर और सिक्सटी थाउजेंड का स्क्वायर। और जो इस स्क्वायर की वैल्यू आई है इसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके इसका समअप कर दोगे तो ये आपको आपका वेरिएंस पता चल जाता है, ये आपको आपका वेरिएंस पता चल जाता है, ये आपको आपका वेरिएंस पता चल जाता है। और इसका जब रूट करोगे, जब आप इसका रूट करोगे, जब आप इसका रूट करोगे तो आपको आपका, जब आप इसका रूट करोगे तो आपको आपका स्टैंडर्ड डेविएशन पता चलेगा। सेम कैलकुलेशन आपको, सेम कैलकुलेशन आपको y के लिए करनी है। एक्सपेक्टेड एनपीवी कॉपी करेंगे 30, 60, 120, 150 और इसकी प्रोबेबिलिटी कॉपी करेंगे। Thirty thousand two point two, sixty thousand two point three, one lakh twenty thousand two point three, one lakh fifty thousand two point three. Sir expected NPV दोनों का ही नब्बे नब्बे हजार रुपए, एक्सपेक्टेड एनपीवी दोनों का ही नब्बे नब्बे हजार रुपए। देन डेविएशन निकालो, thirty thousand minus ninety thousand minus sixty thousand, sixty thousand minus ninety thousand minus thirty thousand, one lakh twenty thousand minus ninety thousand positive thirty thousand, one lakh fifty thousand minus ninety thousand positive sixty thousand. इसका स्क्वायर कर लो, माइनस सिक्सटी थाउजेंड का स्क्वायर, माइनस थर्टी थाउजेंड का स्क्वायर, थर्टी थाउजेंड का स्क्वायर और सिक्सटी थाउजेंड का स्क्वायर। अब इस स्क्वायर को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर लो, पॉइंट टू इंटू जो भी ये वैल्यूज है मल्टीप्लाई करके समअप करोगे और इस समअप का अंडर रूट करोगे तो आपको आपका स्टैंडर्ड डेविएशन पता चलेगा।
स्टैंडर्ड डेविएशन पता चलेगा। सर पहली और दूसरी रिक्वायरमेंट हो गई, कौन सा रिस्कियर है इसके लिए हम सीवी कैलकुलेट कर सकते हैं। सीवी का फॉर्मूला होता है स्टैंडर्ड डेविएशन अपॉन में expected NPV, 37947 divided by 90,000 and double four four nine seven divide by 90,000। तो सर इसमें ज्यादा जो आ रहा है सीवी वो आ रहा है वाई का, तो वाई ज्यादा रिस्कियर है, प्रोजेक्ट वाई ज्यादा रिस्कियर है। क्वेश्चन में फोर्थ रिक्वायरमेंट थी, आपको प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स निकाल के बताना था। सर प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स का आप फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो, present value of cash inflow upon में present value of cash outflow, ये जिसको आप डिस्काउंटेड कैश इनफ्लो अपॉन में डिस्काउंटेड कैश आउटफ्लो भी लिख सकते हो। एक्स की बात करें सर, कैश इनफ्लोज की बात करें तो कैश इनफ्लोज क्या है आपका, तो present value of cash inflow के लिए हमने क्या किया, हमारे पास एक्सपेक्टेड एनपीवी आ गया था 90,000। सर एनपीवी का फॉर्मूला क्या होता है, present value of cash inflows minus initial cash outflow. तो अगर आप एनपीवी में initial cash outflow add back कर दोगे, इनिशियल कैश आउटफ्लो में, अ, initial cash outflow add back कर दोगे अगर एक्सपेक्टेड एनपीवी में, तो आप कहां पहुंचोगे, present value of cash inflow पे divided by initial cash outflow 3 lakh और 3,60,000। तो ये आपका प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स आ गया। This is the simple question 3A। Same question again अपने अपने क्लासेस में कर चुके हूं, कर चुके हैं सेम फिगर के साथ। अगेन इसमें किसी भी तरीके का कोई भी फिगर में चेंज था ही नहीं। इवेल्युएशन ऑफ रिस्की प्रपोजल में आप क्वेश्चन नंबर 9 जाके चेक करोगे अपने, अ, मैंने जो नोट्स आपको प्रोवाइड कराए हुए हैं, सेम क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3 का B part, that is given from portfolio management. Question number 3B, the rates of return on the security of company S and market portfolio for 10 periods are given below. आपको 10 पीरियड्स के लिए एक तो कंपनी एस की सिक्योरिटी का रिटर्न गिवन है और एक साथ में मार्केट पोर्टफोलियो का रिटर्न भी गिवन है। 1 से लेकर 10 साल तक कंपनी एस सिक्योरिटी का रिटर्न और मार्केट पोर्टफोलियो का रिटर्न गिवन है। कहते हैं compute the beta of security S, security S का बीटा निकाल के बताओ। Then determine the characteristic line security S का, and then systematic and unsystematic risk of security S. तो सर अपने को सिक्योरिटी एस के लिए बीटा, करेक्टरिस्टिक लाइन और systematic and unsystematic risk calculate करके देनी है। इसका सॉल्यूशन भी मैंने आपके लिए तैयार कर लिया है ऑलरेडी।
सबसे पहले अगर बीटा की बात करें तो सर सबसे पहले कॉलम में आप पीरियड कॉपी कर लो, एक से लेकर दस साल तक। पीरियड कॉपी कर लिए, पीरियड वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन और टेन। इसके बाद मार्केट का जो रिटर्न गिवन है वो कॉपी कर लिया, twenty two, twenty, eighteen, sixteen, twenty eight, minus six, five, six और इलेवन। आरएम के नाम से मार्केट का रिटर्न कॉपी कर दिया, मार्केट का रिटर्न कॉपी कर दिया। इसका एडिशन भी किया है ताकि हमें एवरेज निकालना हो तो निकाल सके। इसके बाद जो सिक्योरिटी का रिटर्न गिवन है एस का, वो कॉपी कर लिया, twenty, twenty two, twenty five, twenty one, eighteen, minus five, seventeen, nineteen, minus seven और ट्वेंटी। सर ये भी कॉपी कर दिया और इसका भी टोटल कर लिया, वन फिफ्टी आ गया, वन फिफ्टी आ गया। इसके बाद, इसके बाद हम R M minus bar R M करते हैं, दैट इज सर ट्वेंटी टू, क्योंकि क्वेश्चन में प्रोबेबिलिटीज नहीं है। अगर प्रोबेबिलिटी होती है तो हम क्या करते हैं, रिटर्न को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके उसका जो समअप करते हैं उसको एक्सपेक्टेड रिटर्न बोल दिया जाता है। फिलहाल आपको क्या करना पड़ेगा, एक्सपेक्टेड रिटर्न के लिए वन ट्वेंटी है तो वन ट्वेंटी डिवाइड बाई टेन बारह आ जाएगा और सिक्योरिटी का वन फिफ्टी डिवाइड बाई टेन करोगे फिफ्टीन आ जाएगा। निकाला हुआ है यहाँ पे मीन निकाला हुआ है, मार्केट का मीन रिटर्न आ जाएगा, एवरेज रिटर्न आ जाएगा बारह और सिक्योरिटी का आ जाएगा पंद्रह। सिंपली कैसे निकाला, one twenty divide by ten periods, one fifty divide by ten. Then R minus bar R करते हैं तो पहले मार्केट की कैलकुलेशन कितना है, मार्केट का टेन, वो ट्वेल्व, मार्केट का है ट्वेल्व, तो twenty two minus twelve ten, twenty minus twelve eight, eighteen minus twelve six, sixteen minus twelve four, twenty minus twelve eight, eight minus twelve minus four, minus six minus twelve minus eighteen, five minus twelve minus seven, six minus twelve minus six, eleven minus twelve minus one. Similarly R minus bar R of security कर लो। सिक्योरिटी का एवरेज कितना आ रहा था, फिफ्टीन, फिफ्टीन, तो twenty minus fifteen five, twenty two minus fifteen seven, twenty five minus fifteen ten, twenty one minus fifteen six, eighteen minus fifteen three, minus five minus fifteen minus twenty, seventeen minus fifteen two, nineteen minus fifteen four, minus seven minus fifteen minus twenty two और twenty minus fifteen five, twenty minus fifteen five. इसके बाद, इसके बाद।
R minus bar R square, तो पहले मार्केट का 10 का स्क्वायर 100, 8 का स्क्वायर 64, 6 का स्क्वायर 36, 4 का स्क्वायर 16, 8 का स्क्वायर 64, माइनस 4 का स्क्वायर 16, 18 का स्क्वायर 324, 7 का स्क्वायर 49, 6 का स्क्वायर 36 और 1 का स्क्वायर 1। सिमिलरली सिक्योरिटी का R minus bar R square कर लो, 5 का स्क्वायर 25, 7 का स्क्वायर 49, 10 का स्क्वायर 100, 6 का स्क्वायर 36, 3 का स्क्वायर 9, 20 का स्क्वायर 14 400, 2 का स्क्वायर 4, 4 का स्क्वायर 16, 22 का स्क्वायर 484 और 5 का square 25। R minus bar R square हो गया। अब ये जो आपने स्क्वायर निकाले हैं इनको मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि प्रोबेबिलिटी तो है नहीं, हम अपने को कोवेरियंस निकालने के लिए जाना है। तो dm multiply by ds, dm multiply by ds, square को मल्टीप्लाई नहीं, r minus bar r multiply by r minus bar r of security into market. तो 10 into 5 50, 8 multiply by 7 56, 6 multiply by 10 60, 4 multiply by 6 24, 8 into 3 24, minus 4 into minus 20 80, minus 18 multiply by 2 minus 36, minus 7 into 4 minus 28, minus 6 multiply by minus 22 132, minus 1 into 5 minus का 5, 357। अगर आपको वेरिएंस निकालना है तो 706 डिवाइड बाई 10 कर दो, 706 डिवाइड बाई 10 कर दो, 70.6 आ जाएगा वेरिएंस। 1148 डिवाइड बाई 10 कर दो, 114.8 आ जाएगा वेरिएंस। स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है वेरिएंस का रूट, तो 70.6 का रूट करोगे 8.4 और 114.8 का रूट करोगे 10.78। ये आपको सर स्टैंडर्ड डेविएशन पता चल गया। इसके बाद अपने को कोवेरियंस की जरूरत पड़ेगी और कोरिलेशन की जरूरत पड़ेगी। तो कोवेरियंस का फॉर्मूला अप्लाई करने के लिए सिंपली आपने ये जो मल्टीप्लिकेशन किया था 357, इसको डिवाइड कर दो 10 से, आपको आपका कोवेरियंस पता चल जाएगा 35.7, 35.7। बीटा का फॉर्मूला अप्लाई कर लो, बीटा का फॉर्मूला अप्लाई कर लो, कोवेरियंस अंडर रूट में covariance divide by standard deviation market का फॉर्मूला अप्लाई किया है, तो कोवेरियंस था 35.7 और स्टैंडर्ड डेविएशन मार्केट का था आपका, आ, एक सेकेंड, स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं वेरिएंस मार्केट होता है, बीटा निकाल रहे हैं ना, बीटा का फॉर्मूला होता है covariance divide by variance market, तो वेरिएंस मार्केट का था 70.6, तो 0.51 आपका बीटा आ जाएगा। पहली रिक्वायरमेंट यही थी, पहली रिक्वायरमेंट में आपको सिक्योरिटी एस का बीटा कैलकुलेट करके देना था। सेकंड रिक्वायरमेंट में आपको करेक्टरिस्टिक लाइन ड्रॉ करके देनी है। तो सर करेक्टरिस्टिक्स लाइन की अगर मैं बात करूं, करेक्टरिस्टिक्स लाइन के लिए डेटा लिख लिया सबसे पहले। सर सिक्योरिटी है एस, तो उसका एवरेज निकाला था आपने, एवरेज रिटर्न आया था 15, एवरेज रिटर्न आया था अपना 15, बीटा आपने निकाला 0.51 और मार्केट का एवरेज रिटर्न था आपका 12।
जो करेक्टरिस्टिक लाइन होती है उसका फॉर्मूला होता है y is equal to A plus B X. Characteristics line को इंडिकेट किया जाता है y is equal to A plus B X. इसमें a कैलकुलेट करने के लिए आप फॉर्मूला अप्लाई कर लो, average return of security minus beta into market return, जो कि आ जाएगा 8.88%, 8.88%। तो ये जो 15 है, ये जो 15 है that is average return of security is equal to A plus B X, B X मतलब बीटा इंटू मार्केट रिटर्न 12%। तो अकॉर्डिंगली इसको किस तरीके से लिख दिया जाता है सर, सिक्योरिटी एस की करेक्टरिस्टिक लाइन लिखी जाएगी ए, ए की वैल्यू 8.88 प्लस बीटा है 0.51 इंटू मार्केट रिटर्न जो भी होगा वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। जैसे यहाँ पे 12 है तो 12 के अकॉर्डिंगली, अदरवाइज ये चेंज होता रहेगा, अकॉर्डिंगली करेक्टरिस्टिक्स लाइन भी चेंज होती रहेगी। यहाँ पे एक नोट लिखा हुआ है, एज सच कोई रेलेवेंसी नहीं है क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, आप डायरेक्ट जैसे बताया गया वैसे ही क्वेश्चन को सॉल्व करके चलो। इसके बाद तीसरी रिक्वायरमेंट आपको सिस्टमेटिक और अनसिस्टमेटिक रिस्क भी कैलकुलेट करके देना है। तो सिस्टमेटिक और अनसिस्टमेटिक रिस्क की बात करें तो हम स्टैंडर्ड डेविएशन ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं। 10.71 आया था स्टैंडर्ड डेविएशन सिक्योरिटी एस का, और इसका वेरिएंस आया था 114.8%। सिस्टमेटिक रिस्क का फॉर्मूला होता है B two beta into standard deviation of market. Sir beta आया था 0.51, बीटा आया था 0.51 और स्टैंडर्ड डेविएशन आया था मार्केट का 8.4, तो 4.284 that will be your systematic risk, that will be your systematic risk अगर आप स्टैंडर्ड डेविएशन के बेसिस पे निकाल रहे हो तो। और अनसिस्टमेटिक रिस्क की बात करें तो जो टोटल रिस्क होता है उसमें से सिस्टमेटिक हटा दो। सर टोटल रिस्क 10.71 है जिसमें से सिस्टमेटिक 4.284 हटा दोगे तो 6.426 रह जाएगा। आप इस तरीके से भी सिस्टमेटिक और अनसिस्टमेटिक निकाल सकते हो, अदरवाइज आप वेरिएंस के बेसिस पे भी निकाल सकते हो। फॉर्मूला होता है beta square into variance market. Sir beta 0.151 था तो उसका स्क्वायर करके इंटू वेरिएंस था मार्केट का, मार्केट का वेरिएंस था 70.6, तो ये आ जाएगा सिस्टमेटिक रिस्क। और जो टोटल रिस्क है वेरिएंस उसमें से माइनस करोगे सिस्टमेटिक रिस्क तो आपका अनसिस्टमेटिक रिस्क आ जाएगा। दोनों तरीके बता दिए, स्टैंडर्ड डेविएशन के बेसिस पे भी और वेरिएंस के बेसिस पे भी, जो आपको ठीक लगे उसके बेसिस पे आप एग्जाम में अपना सिस्टमेटिक और अनसिस्टमेटिक रिस्क कैलकुलेट करके आ सकते हो।
This was the question number three B. इसके बाद अगर आप क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हो तो क्वेश्चन नंबर फोर का ए पार्ट आपको दे दिया इक्विटी वैल्यूएशन में से, और पार्ट बी जो है वो आपको दे दिया म्यूचुअल फंड में से। सात सात नंबर की दोनों की ही वेटेज यहां पे आपको दी गई है। Question number four A, for the first four years, for the first four years India Incorporated is assumed to grow at a rate of ten percent. पहले चार साल ग्रोथ रेट रहेगी दस परसेंट की। After four years the growth rate of dividend is assumed to decline linearly to six percent. उसके बाद ये छह परसेंट तक जाएगी। After seven years it is assumed to grow at a rate of six percent infinitely. सातवें साल के बाद ये छह परसेंट चलेगी हमेशा। The next year dividend is rupee two per share, D one आपके पास गिवन है, और रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न जो के आपको अप्लाई करना है वो करना है चौदह परसेंट। आपको वैल्यू निकाल के देनी है स्टॉक की, इक्विटी वैल्यूएशन का क्वेश्चन है, ऑलरेडी मैंने आपके लिए सॉल्यूशन बना लिया। ध्यान देना, क्वेश्चन ने क्या कहा, पहले चार साल तक आपकी ग्रोथ रेट रहेगी दस परसेंट, उसके बाद ये लीनियरली छह परसेंट तक जाएगी, मतलब दस से नौ, आठ, सात, छह, इस तरीके से। तो होगा क्या, ग्रोथ रेट एक से लेकर चार साल तक रहेगी दस परसेंट, फिर ये छह परसेंट तक जाएगी लीनियरली, तो फिफ्थ ईयर में एक परसेंट कम होकर नौ हो जाएगा, फिर नेक्स्ट ईयर में आठ हो जाएगा, फिर नेक्स्ट ईयर में सात हो जाएगा, और फिर नेक्स्ट ईयर में छह हो जाएगा। जब ये छह हो जाएगा जो कि सातवें साल के बाद हो जाएगा, तो फिर ये हमेशा छह परसेंट ही चलेगी, फिर ये छह परसेंट ही चलेगी, मतलब सात साल के बाद, मतलब आठवें साल से ये छह परसेंट ही चलेगी। क्वेश्चन ने कहा था एक्सपेक्टेड डिविडेंड डी वन दो रुपए है, तो डी वन अगर दो रुपए है तो डी टू हो जाएगा two plus ten percent, two point two. चार साल तक तो दस दस परसेंट ही चलेगा, two point two plus ten percent, two point four two, two point four two plus दस परसेंट, टू पॉइंट सिक्स सिक्स टू। चार साल हो गए, पांचवें साल में नौ परसेंट, तो two point six six two plus nine percent, next year में आठ percent, two point nine zero two plus eight percent, next year में सात परसेंट, तो three point one three four plus seven percent, three point three five three. आप चाहो तो आठवें साल का भी कैलकुलेशन कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक तो सात साल में आपको ये डिविडेंड रिसीव होंगे, तो हम क्या करते हैं, statement of value of stock बनाते हैं। सबसे पहले टाइम पीरियड लिखते हैं, ईयर one two three four five six seven, one two three four five six seven. Sir इन सात सालों में तो डिविडेंड रिसीव करेंगे।
जब ये कांस्टेंट हो जाता है ग्रोथ रेट तो हम अपने शेयर को बेच देते हैं, हम अपने शेयर को बेच देते हैं। तो उसके लिए हम सातवें साल के एंड में प्राइस निकालते हैं, that is P seven. P seven का फॉर्मूला होता है डी एट अपॉन में के माइनस जी एट। तो डी एट आप कैलकुलेट कर लो, D seven into one plus growth rate of eighth year. D seven था थ्री पॉइंट थ्री फाइव थ्री और आठवें साल में दैट इज सात साल के बाद ग्रोथ रेट छह परसेंट रहेगी, तो इसको छह परसेंट से बढ़ाने का मतलब डिविडेंड होगा एट्थ ईयर में थ्री पॉइंट फाइव फाइव फोर अपॉन में required rate of return question में गिवन है फोर्टीन परसेंट का और ग्रोथ रेट होगी छह परसेंट की। इसको सॉल्व करोगे तो सेवेंथ ईयर के एंड में आपके शेयर का प्राइस फोर्टी फोर पॉइंट फोर टू फाइव होगा। इस प्राइस पे हम शेयर को बेच देते हैं। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर अप्लाई कर लो कॉस्ट ऑफ कैपिटल रेट फोर्टीन परसेंट के, जस्ट मल्टीप्लाई करके इसका समअप करोगे आपको आपका आंसर फाइंड आउट हो जाएगा। That will be your V zero value of stock twenty eight point seven. तो इस तरीके से आप इक्विटी वैल्यूएशन के क्वेश्चन नंबर फोर ए को सॉल्व करके दे सकते हो। और फोर बी में आपको एक म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन यहां पे सेवन मार्क्स की वेटेज के लिए दे दिया गया। Question number four B, there are two mutual funds, X mutual fund and Y mutual fund. दो म्यूचुअल फंड है एक्स और Y, each having closed ended equity scheme. NAV as on 31st December 2022 of equity scheme of X mutual fund is rupees 70.71, consisting 99% इसमें इक्विटी है और एक परसेंट कैश है, and that of Y mutual fund is 62.50, consisting 96% इसमें इक्विटी और चार परसेंट बचा हुआ कैश है। तो दो म्यूचुअल फंड स्कीम एक्स और वाई, इकतीस बारह दो हजार बाईस को एनएवी बता दिया दोनों का, और उसके अंदर कितना परसेंट इक्विटी और कितना परसेंट कैश है वो बता दिया। Following is the other information, दोनों ही म्यूचुअल फंड का शार्प रेशियो, ट्रेन्यो रेशियो और स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन है। There is no change in portfolio during the next month and annual average cost is rupee three per unit for the scheme of both the mutual fund. तीन रुपए पर यूनिट की कॉस्ट है हर एक स्कीम में। For calculation consider twelve months in a year, एक साल में बारह महीने मान के चलो, and ignore number of days for particular month, इकतीस दिन, अट्ठाईस, उनतीस दिन, ऐसा कुछ मत मान के चलो। कैलकुलेट एनएवी आफ्टर वन मंथ, एक महीने के बाद एनएवी निकाल के बताओ अगर मार्केट पांच परसेंट डाउन चला जाता है तो, अगर मार्केट पांच परसेंट डाउन चला जाता है तो बताओ एक महीने के बाद क्या एनएवी होने वाला है। तो सर इसका सॉल्यूशन भी मैंने आपके लिए ऑलरेडी प्रिपेयर करा हुआ है।
तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो मैंने यहाँ पे वर्किंग नोट बनाए हैं, decomposition of fund into equity and cash component. देखो म्यूचुअल फंड दो थे, एक्स और Y. As per question, as per question हमें बताया गया कि 31 दिसंबर 2022 को एक्स म्यूचुअल फंड का प्राइस था 70.71 और वाई का था 62.50। यहाँ पे थोड़ा सा मैं डेट चेंज करूंगा और डेट है 31 दिसंबर 2022, 31 दिसंबर 2022, जिसमें as per question X mutual fund में 99% इक्विटी था जबकि वाई में ये 96% था। तो इक्विटी का परसेंटेज जो है वो 99 और 96% है। तो अगर हम बात करें तो 70.71 में 70.71 का 99% मतलब 70 रुपए इसमें इक्विटी एलिमेंट है। वाई में बात करें तो 62.5 का 96% इसमें 60 रुपीज का इक्विटी एलिमेंट है। तो इसमें 0.71 जो बच गया वो कैश का एलिमेंट है और वाई में जो 2.5 बच गया वो कैश का एलिमेंट है। तो सबसे पहले तो जो हमें इक्विटी और कैश का कंपोजिशन बताया था उससे हमने जो एनएवी था उसको अलग-अलग कर लिया। देन अगर मैं बात करूं तो हम इसमें बीटा की कैलकुलेशन कर सकते हैं with the help of Sharpe ratio. अगर मैं शार्प रेशियो की बात करूं तो यहां पे आप देख सकते हो कि जो बीटा है हमारा, बीटा है हमारा, बीटा जो है हमारा शार्प रेशियो जो है, शार्प रेशियो 2 है, शार्प रेशियो हमारा 2 है। फॉर्मूला होता है R minus R F upon में स्टैंडर्ड डेविएशन। तो यहां से हम क्या है R minus R F that is risk premium एक तरीके से डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन अपने पास गिवन था दैट इज 11.25। तो इसका मतलब ये जो E R minus R F है वो आपका कैलकुलेट होके आ जाएगा 22.5, 22.5। इसके बाद आप ट्रेन्यो रेशियो यूज कर सकते हो। ट्रेन्यो रेशियो गिवन है 5, ट्रेन्यो रेशियो गिवन है 5। सर ये 15 लिखा हुआ है जबकि ये 5 होना चाहिए मेरे हिसाब से। तो चलो एक छोटा सा चेंज करवाता हूं, अब आंसर तो बनाया हुआ है। यहाँ पे जो है ट्रेन्यो रेशियो मैं 5 की जगह 15 कर देता हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ना इससे, कॉन्सेप्ट तो सेम ही चलना है। तो 15 ट्रेन्यो रेशियो है जिसका फॉर्मूला होता है E R minus R F upon में बीटा। तो यहाँ पे ट्रेन्यो रेशियो गिवन था अपने पास 15, 15, तो ये हो गया 15 बीटा इज इक्वल टू 22.5। तो यहां से आप अपना बीटा कैलकुलेट कर सकते हो जो कि 1.5 कैलकुलेट होके आएगा। सिमिलर कैलकुलेशन वाई के केस में की जा सकती है। पहले शार्प रेशियो अप्लाई हो जाएगा, पहले शार्प रेशियो अप्लाई हो जाएगा। शार्प रेशियो गिवन है 3.3 और स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन आपका 5, तो ये हो जाएगा 3.3 इंटू 5, 16.5 आ जाएगा E R minus R F. जब E R minus R F आ गया आपके पास तो अब आप ट्रेन्यो रेशियो यूज कर लो। इसके अंदर तो ट्रेन्यो 15 ही गिवन है, तो सर ये आ जाएगा आपका बीटा आ जाएगा 1.1 का।
बीटा आ जाएगा 1.1 का। इससे क्या है, आप इक्विटी में कितना इंपैक्ट आएगा वो देख सकते हो। हुआ क्या, एज पर क्वेश्चन आपका जो मार्केट है वो 5% से डाउन गया। मार्केट का बीटा हमेशा 1 होता है। अब जो एक्स है उसका बीटा है 1.5, तो इसका मतलब एक्स में इंपैक्ट आएगा 7.5% डाउन जाएगा, और वाई का बीटा है 1.1 तो इसमें 5.5% डाउन जाएगा, 5.5% डाउन जाएगा। तो एक महीने के बाद कैश की क्या कहानी होगी सर? जो कैश था 0.71, कैश था आपका 0.71, एज पर क्वेश्चन आपका जो खर्चा है, आपका जो खर्चा है वो 3 रुपए पर यूनिट पूरे साल का है। अगर 3 रुपए पर यूनिट पूरे साल का है तो 3 डिवाइड बाई 12 एक महीने का 25 पैसे का खर्च हो जाएगा, तो आपके पास कैश बचेगा 0.46। सिमिलरली वाई में आपके पास कैश एलिमेंट था 2.5, उसमें से 25 पैसे का खर्चा हो जाएगा तो 2.25 बचेगा। सिमिलरली जो आपका इक्विटी था, इक्विटी था, इक्विटी आपका कितना चल रहा था सर? इक्विटी एलिमेंट हमने निकाला था यहाँ पे, इक्विटी एलिमेंट आपका चल रहा था 70 का, इक्विटी एलिमेंट आपका चल रहा था 70 का, 70 में से 7.5% डाउन हो जाएगा तो ये हो जाएगा 64.75। और वाई म्यूचुअल फंड में आपका इक्विटी का एलिमेंट था 60, जो कि 5.5% से डाउन हो जाएगा तो ये बच जाएगा 56.7। इसमें कैश की अमाउंट ऐड कर दो 0.46 और 2.25, तो आपको आपका एनएवी बैलेंस आफ्टर 1 मंथ पता चल जाएगा। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे लगता है ये क्वेश्चन मे बी एग्जाम में आपसे पूछ ले, क्योंकि थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन है बाकी जो हम क्वेश्चंस अपनी क्लासेस में करते हैं उसके कंपैरिजन में। आपके स्टडी मटेरियल में से ये क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने पिक किया है 7 मार्क्स की वेटेज के लिए। इसमें मैंने अपनी तरफ से एक छोटा सा चेंज कराया, ये 5 लिखा हुआ था, मैंने यहाँ पे 15 के हिसाब से आपको कैलकुलेशन कराई थी। आप चाहो तो 5 के हिसाब से कैलकुलेशन कर सकते हो, क्योंकि 5 के हिसाब से कैलकुलेशन करने का मतलब है यहाँ पे ये जो बीटा है वो काफी ज्यादा हाई हो जाएगा, ये जो बीटा है वो 4.5 आ जाएगा आपका, काफी हाई हो जाएगा। बाकी कोई फर्क नहीं पड़ता, देखो कॉन्सेप्ट तो सेम ही चलना है। इसके बाद अगर आप क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ बढ़ते हो तो सर क्वेश्चन नंबर 5 का जो पार्ट ए है that is given from your portfolio security analysis and portfolio management, और पार्ट बी जो है वो गिवन आपका जेंसन मॉडल में से, और सर ये भी आपको पोर्टफोलियो में से ही गिवन है। मतलब क्वेश्चन नंबर 5 जो है we can say fully dedicated for portfolio management. Question number 5A, Subho has invested in four securities M, N, O and P and the particulars of which are as follows. एक इन्वेस्टर ने चार सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट किया, एम में एक लाख पच्चीस हजार, एन में वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ओ में एट्टी थाउजेंड और पी में वन लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट किया। बीटा जो है, हर एक सिक्योरिटी का बीटा गिवन है 0.6, 1.5, 0.9 और 1.3। If RBI bonds carries an interest rate of 8%, sir RBI का जो रेट होता है वो रिस्क फ्री होता है, एंड निफ्टी यील्ड 14%, निफ्टी जो होता है वो मार्केट रिटर्न को इंडिकेट करता है। Compute the expected return on portfolio, आपको पोर्टफोलियो रिटर्न कैलकुलेट करके बताना है। उसके बाद कहते हैं if investment in security O, चलो पहले एक बार बात कर लेते हैं यहां तक कि sir expected return on portfolio calculate करके दो। इसका सॉल्यूशन ऑलरेडी मैंने आपके लिए तैयार कर लिया था 5ए का। सबसे पहले पोर्टफोलियो बीटा अगर आपको कैलकुलेट करना है, पोर्टफोलियो बीटा अगर आपको कैलकुलेट करना है तो सिंपल सी बात है, आपको वेट्स पता होने चाहिए हर एक सिक्योरिटी के, हर एक सिक्योरिटी के वेट पता होने चाहिए। या तो आप पोर्टफोलियो बीटा इस तरीके से निकाल सकते हो या इस तरीके से। दूसरा वाला तरीका कराता हूं मैं, जिसमें समझना आपके लिए ज्यादा इजी है। सर चार सिक्योरिटीज है एम एन ओ पी, हर एक में अमाउंट कॉपी कर लो 1,25,000, 1,50,000, 80,000 और 1,45,000, टोटल हो गया 5 लाख। प्रपोर्शन निकाल लो 1,25,000 divide by 5 lakh, 1,50,000 divide by 5 lakh, 80,000 divide by 5 lakh and 1,45,000 divide by 5 lakh. इसके बाद आपको हर एक सिक्योरिटी का बीटा गिवन है 0.6, 1.5, 0.9 और 1.3, वो कॉपी करो और वेट को बीटा से मल्टीप्लाई करके इसका समअप कर लोगे, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। या फिर आप क्या करो, ये वेट्स निकाल लो, आपके पास बीटा गिवन है, आप सीधा सीधा फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो 0.60 into 0.25, 1.5 into 0.3, 0.90 into 0.16, 1.3 into 0.929। लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा जब अमाउंट गिवन हो तो स्टेटमेंट बनाना आपके लिए ज्यादा बेटर होता है। तो सर पहली रिक्वायरमेंट क्वेश्चन की ये कि आपको पोर्टफोलियो बीटा निकालना था। देन क्वेश्चन ने कहा if investment in security O, अगर ये जो ओ वाली सिक्योरिटी है इसको रिप्लेस कर दिया जाए आरबीआई बॉन्ड से, मतलब इसका बीटा हो जाएगा जीरो, क्योंकि ये रिस्क फ्री होगा तो बीटा जीरो हो जाएगा। What corresponding change will be there in portfolio beta and expected return. तो आपको बताना है पोर्टफोलियो के बीटा और एक्सपेक्टेड रिटर्न में क्या चेंज आएगा। तो सर सिंपल सी बात है, ये सब कुछ सेम चलेगा, लेकिन ये जो बीटा है ओ का ये जीरो हो जाएगा, ये जो बीटा है ओ का ये जीरो हो जाएगा। अगर आप एक्सपेक्टेड रिटर्न की बात करते हो फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो R F plus beta into R M minus R F. R F जो है वो तो 8% गिवन ही है और आर एम जो है वो 14% रहेगा।
आपको चाहिए बीटा, तो सर बीटा की जो कैलकुलेशन है, अच्छा अभी तो ये वाला रिटर्न निकाला है, इसके बेसिस पे 1.121 के बेसिस पे रिटर्न आ रही थी आपकी 14.726। जब आप ओ को रिप्लेस करके आरबीआई का बॉन्ड ले आओगे, उससे क्या होगा सर, उससे ये होगा कि ये 0.15 सेम रहेगा, ये 0.45 सेम रहेगा, ये 0.144 जो है ये जीरो हो जाएगा और ये 0.377 मतलब 0.977 बीटा हो जाएगा। Accordingly RF plus beta change करके into R M minus R F आपको आपका नया एक्सपेक्टेड रिटर्न पता चल जाएगा। बस इसका तो इतना छोटा सा ही आंसर ही था 7 मार्क्स की वेटेज के लिए। इसके बाद इसके साथ साथ जो क्वेश्चन नंबर 5 का बी पार्ट अटैच किया गया, सर ये भी पोर्टफोलियो में से ही है, जेंसन मॉडल। पोर्टफोलियो में भी हम जेंसन मॉडल पढ़ते हैं और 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 म्यूचुअल फंड में भी हम जेंसन मॉडल पढ़ते हैं। Point number B, based on the data provided below compute and compare the performance. Jensen तो परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन बताता है of the portfolio using the Jensen model of differential return. तीन पोर्टफोलियो है 1 2 3, हर एक का रिटर्न गिवन है और हर एक का बीटा भी गिवन है। मार्केट पोर्टफोलियो का रिटर्न रहेगा 12% का और risk free rate of return जो है वो रहेगा 6% का, ताकि आप R F plus beta into R M minus R F easily apply कर सको। तो सर इसका सॉल्यूशन भी मैंने ऑलरेडी आपके लिए तैयार करा हुआ है। तो सबसे पहले रिक्वायर्ड रिटर्न अंडर सीएपीएम आप कैलकुलेट कर सकते हो। फॉर्मूला अप्लाई होता है R F plus beta into R M minus R F. R F sir R F रहेगा आपका 6% का, आर एफ रहेगा आपका 6% का plus R M minus R F, R M रहेगा आपका 12 का, तो 12 minus 6, 12 minus 6, 12 minus 6 multiply by beta. Sir beta है आपका 1.2, 0.8 और 1.4। अकॉर्डिंगली ये आपका रिक्वायर्ड रिटर्न अंडर सीएपीएम आ जाएगा। देन आपके पास पोर्टफोलियो की return given already, the difference between actually realised return जो क्वेश्चन में गिवन है, एक्चुअली रियलाइज्ड रिटर्न ये है, एंड रिटर्न अंडर सीएपीएम जो आपने कैलकुलेट कर ली, that is known as alpha as per Jensen's alpha and they are as follows. तो पोर्टफोलियो 1, 2 और 3 का आप अल्फा निकाल सकते हो। एक्चुअल रिटर्न कॉपी कर लो 14.5, 9.5 और 18 और इसमें से माइनस कर दो रिक्वायर्ड रिटर्न अंडर सीएपीएम, तो आपको आपका जेंसन अल्फा पता चल गया। तो बेस्ट परफॉर्मेंस जो है वो पोर्टफोलियो 3 की है। इसके बाद पोर्टफोलियो 1 का नंबर आता है, पोर्टफोलियो 2 जो है वो नेगेटिव है। The best performance is of portfolio manager 3 having the highest value of positive alpha. Next best हो गया आपका पोर्टफोलियो 1 और पोर्टफोलियो तो अंडर परफॉर्म है क्योंकि इसकी अल्फा वैल्यू नेगेटिव कैलकुलेट होके आ रही है। तो बस इस क्वेश्चन का इतना सा ही आंसर था। तो क्वेश्चन नंबर 5 जो है वो एक छोटा बनाया गया 14 मार्क्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, ए और बी दोनों ही पार्ट इसके छोटे छोटे गिवन थे।
इसके बाद आप अगर क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ देखते हो तो सर क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो आपको एक हेजिंग का क्वेश्चन दे दिया, आपको एक हेजिंग का क्वेश्चन दे दिया डेरिवेटिव में से, और बी पार्ट भी डेरिवेटिव में से कॉल ऑप्शन का क्वेश्चन दे दिया, ऑप्शन का क्वेश्चन दे दिया, कॉल ऑप्शन का क्वेश्चन दे दिया। Question number six A, decide which position on the index future, derivative future का क्वेश्चन है, gives a speculator a complete hedge against the following transactions. कहते हैं इंडेक्स फ्यूचर पे एक स्पेकुलेटर क्या पोजीशन ले ताकि कंप्लीट हेजिंग हो जाए। तीन सिचुएशन है। Point number one, the share of Yash Limited is going to rise. Yash Limited company का शेयर जो है वो बढ़ता जा रहा है। He has a long position on the cash market of rupees hundred lakh on the Yash Limited. Sir ठीक है, यश लिमिटेड का शेयर बढ़ता जा रहा है और हमारी लॉन्ग पोजीशन है तो हम तो अच्छी पोजीशन में है। The beta of Yash Limited is 1.25। Beta जो चल रहा है यश लिमिटेड का वो 1.25 का चल रहा है। तो कहीं ना कहीं आप क्या करते हो, आप लॉन्ग के अगेंस्ट में हेजिंग करनी हो तो शॉर्ट करना होता है, शॉर्ट के अगेंस्ट में हेजिंग करनी हो तो लॉन्ग करना होता है। तो पॉइंट नंबर वन की बात करें तो value to be traded in future जो होगा, फ्यूचर में जो आपको ट्रेडिंग करनी चाहिए इंडेक्स में, वो करने का तरीका क्या होता है, amount of portfolio into hedge ratio, amount of portfolio into में हेज रेशियो। तो पोर्टफोलियो की अमाउंट अगर आपकी 100 लाख की होगी तो उसको मल्टीप्लाई आपने करना पड़ेगा हेज रेशियो से, मल्टीप्लाई आपको करना पड़ेगा हेज रेशियो से। मतलब यश लिमिटेड अगर बढ़ता जा रहा है, 100 लाख का ट्रांजेक्शन है, बीटा 1.25 है, तो 125 लाख रुपए का, 125 लाख रुपए का आप उल्टा ट्रांजेक्शन कर लो, मतलब शॉर्ट कर लो। क्योंकि हेजिंग के लिए क्या होता है, लॉन्ग पोजीशन आपकी है तो शॉर्ट पोजीशन लो, शॉर्ट पोजीशन है ऑलरेडी तो आप लॉन्ग पोजीशन लो। बीटा 1.25 है तो सवा गुना, 100 लाख के कंपैरिजन में सवा सौ लाख का शॉर्ट पोजीशन आपको लेनी पड़ेगी। Second point, the share of No Limited is going to depreciate. एक कंपनी है नो लिमिटेड जिसका गिरता जा रहा है price, he has a short position on the cash market of rupees 50 lakh on the No Limited. अगर शॉर्ट पोजीशन है तो आपको नो पोजीशन, वो लॉन्ग पोजीशन लेनी पड़ेगी। And the beta of the No Limited is 0.90, तो 50 का 0.90 45 लाख रुपए, 45 लाख रुपए का आपको लॉन्ग करना पड़ेगा। तो नो लिमिटेड डेप्रिशिएट होता जा रहा है, 50 लाख की आपने पोजीशन ले रखी है शॉर्ट, तो 50 का 0.90 के अकॉर्डिंगली 45 लाख रुपए का लॉन्ग कर लो।
45 लाख रुपए का लॉन्ग कर लो। प्रिंसिपल क्या कहता है? Principle for deciding the position on index future क्या कहता है? अगर प्राइस बढ़ता जा रहा है तो एक्शन इन स्टॉक मार्केट अगर आपने बाई या लॉन्ग कर रखा है तो सेल या शॉर्ट करो, और अगर स्टॉक का प्राइस गिरता जा रहा है और आपकी पोजीशन शॉर्ट है तो उसका उल्टा करके बाई या लॉन्ग पोजीशन ले लो, जो कि हमने नो लिमिटेड में किया। तीसरे पॉइंट में बात करें तो the share of Fair Limited is going to stagnant, impact मतलब चेंजेस नहीं है। He has a short position on the cash market of 40 lakh of the Fair Limited और इसका जो बीटा चल रहा है वो 0.75 चल रहा है। तो सर आप देख रहे हो कि आपकी पोजीशन क्या है, आपकी पोजीशन शॉर्ट है, शॉर्ट है तो आपको लॉन्ग करना पड़ेगा। 40 लाख रुपए की आपने पोजीशन ले रखी है तो 0.75 के अकॉर्डिंगली 30 लाख रुपए का आप लॉन्ग ले लो। सिंपल कहूंगा, ज्यादा उलझने की जरूरत नहीं है। अगर आपको हेजिंग करनी है कंप्लीट तो आपने अगर लॉन्ग पोजीशन ले रखी है तो शॉर्ट पोजीशन लो, शॉर्ट पोजीशन ले रखी है तो लॉन्ग पोजीशन लो। और बीटा के हिसाब से अगर बीटा ज्यादा है तो जैसे यहाँ पे सवा था तो सवा से मल्टीप्लाई कर लो, पॉइंट नाइन था पॉइंट नाइन से मल्टीप्लाई कर लो, पॉइंट सेवन फाइव है तो पॉइंट सेवन फाइव से अमाउंट को मल्टीप्लाई करके अमाउंट ऑफ हेजिंग आप कैलकुलेट कर सकते हो। इसी तरीके से सिक्स बी की तरफ बढ़े तो सर सिक्स बी जो है वो आपको ऑप्शन में से एक क्वेश्चन दे दिया गया, ऑप्शन में से एक क्वेश्चन दे दिया। A put and a call option each have an expiration date 6 month hence and an exercise price rupee 9। चाहे पुट ऑप्शन की बात करूं चाहे कॉल ऑप्शन की बात करूं, 6 महीने बाद का एक्सपायरेशन डेट है और एक्सरसाइज प्राइस इसका 9 रुपए का कोट किया जा रहा है। The interest rate for the 6 month period is 3%। 6 महीने के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है मार्केट में 3% का। Point number 1, if the put has a market price of rupee 2, put का आज मार्केट प्राइस मान लो 2 रुपए है एंड शेयर चल रहा है 10 रुपए पर शेयर का, तो compute the value of the call. तो सर आपको पुट का प्राइस गिवन है, आपके पास एक्सरसाइज प्राइस भी है, तो आपको कॉल की वैल्यू अगर कैलकुलेट करके देनी है तो इसके लिए आप पुट कॉल पैरिटी थ्योरी जो है उसकी हेल्प ले सकते हो। हमें पता है कि पुट कॉल पैरिटी थ्योरी में value of call plus present value of exercise is equal to current spot price plus value of put होता है। अगर इसको सिंबॉलिकल फॉर्म में लिखें तो वैल्यू ऑफ कॉल को हम सी लिख देते हैं, present value of exercise price को ईपी इंटू ई की power minus R T is equal to current spot price S P zero plus value of put is indicated by P.
P. सबसे पहले केस ए की बात करते हैं। फॉर्मूला कॉपी कर लिया, C plus EP into E की power minus R T is equal to S P zero plus P. C is equal to, C is equal to spot price plus P, और ये इधर आकर माइनस में डाल दिया ईपी इंटू ई की पावर माइनस आर टी, क्योंकि अपने को तो कॉल की वैल्यू निकाल के बतानी है। तो सर स्पॉट, स्पॉट की अगर बात करें, स्पॉट की अगर बात करें दस रुपए का शेयर है, दस रुपए का एक शेयर है। पुट की वैल्यू की बात करें तो सर पुट का मार्केट प्राइस दो रुपए है, पुट का मार्केट प्राइस दो रुपए है, माइनस, माइनस एक्सरसाइज प्राइस कितना है नौ रुपए इंटू ई की पावर माइनस आर टी। तो सर तीन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है छह महीने के लिए। इसकी अगर आप ई टेबल में जाके वैल्यू देखते हो तो ये ई टेबल में आपको वैल्यू मिल जाएगी। ई की पावर माइनस प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है तो minus R T R rate of interest point zero three into T time period है छह बटा बारह। इसकी वैल्यू अगर आप ई टेबल में जाके देखते हो तो आपको ये ई टेबल में वैल्यू मिलती है one point zero one five double one. Accordingly आप इसको सॉल्व करोगे टेन प्लस टू ट्वेल्व माइनस ये वैल्यू हो गई एट पॉइंट एट सिक्स, तो कॉल की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर आ जाएगी। एग्जाम में ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको ये जो ई की वैल्यू है ये आपको बताई जाएगी कहीं ना कहीं। जैसे इसमें तो एमटीपी में दिया नहीं हुआ है, but exam point of view से मैं बात करूं, आज तक जितने भी हमारे एग्जाम हुए हैं ई की टेबल की वैल्यू जो है वो गिवन होती है, हमें तो कभी भी कैलकुलेट करना नहीं होता है। बी सिचुएशन देखें तो कहते हैं अगर पुट का मार्केट प्राइस दो रुपए ही हो, साथ में कॉल का भी वैल्यू बता दिए इस बार चार रुपए, इस बार आपको शेयर का प्राइस बताना है, मतलब एसपी जीरो बताना है, स्पॉट प्राइस बताना है। तो इक्वेशन सेम ही होगी, C plus EP into E की power minus R T is equal to S P zero plus P. इस बार आपको एसपी जीरो निकालना है, इस बार आपको एसपी जीरो निकालना है, तो फॉर्मूला बन गया C plus EP into E की पावर माइनस आर टी और ये इधर आकर माइनस पी हो गया। सर स्पॉट प्राइस निकालना है, कॉल की वैल्यू, वैल्यू ऑफ कॉल है चार रुपए की, वैल्यू ऑफ कॉल है चार रुपए की, plus E exercise price nine into E की पावर सेम चलेगा जो यहां पे था, माइनस माइनस कॉल की जो वैल्यू है, सर कॉल की वैल्यू यहां पे दो रुपए लिखी हुई है और यहां पे जो है कॉल की वैल्यू एक रुपए लिखी हुई है। तो यहां पे जो कॉल की वैल्यू है, यहां पे जो कॉल की वैल्यू है, एक काम करता हूं मैं क्वेश्चन में ही चेंज करवाता हूं, यहां पे एक रुपए कर लो कॉल की वैल्यू, कॉन्सेप्चुअल जाना है अपने को, कोई आंसर तो नहीं मैच करना है, माइनस वन, तो S P zero is equal to four plus इसको सॉल्व कर लो माइनस वन, तो सर ये आ जाएगा eleven point eight six, eleven point eight six.
इसके बाद ये भी तीसरी सिचुएशन है, कहते हैं इफ द कॉल की मार्केट वैल्यू है पांच रुपए, इस बार सी है पांच रुपए, मार्केट प्राइस एस पी जीरो बता दिया बारह रुपए पर शेयर। इस बार पुट की वैल्यू पी निकाल के बताना आपको, इस बार पी निकाल दो, फॉर्मूला तो वही अप्लाई होगा, C plus E P into E की power minus R T is equal to S P zero plus P. अगर आपको पी निकालना है तो C plus E P into E की power minus R T minus S P zero हो जाएगा। कॉल की वैल्यू इस बार चल रही है आपकी पांच रुपए, कॉल के वैल्यू इस बार चल रही है आपकी पांच रुपए प्लस ई की ई पी इंटू ई की पावर माइनस आर टी, ये सेम ही चलेगा जो पहले चल रहा था, माइनस माइनस स्पॉट प्राइस हो गया बारह रुपए, स्पॉट प्राइस हो गया बारह रुपए। इसको सॉल्व करोगे तो वैल्यू ऑफ पुट आ जाएगा वन पॉइंट एट सिक्स। तो तीन केसेस हैं, बट तीनों ही केसेस को सॉल्व करने के लिए आपको केवल और केवल पुट कॉल पैरिटी का जो फॉर्मूला है वो पता होना चाहिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर सेवन आपको दिया गया, क्वेश्चन नंबर सेवन आपको पूरा पूरा फॉरेक्स में से दे दिया गया। क्वेश्चन नंबर सेवन का ए पार्ट भी फॉरेक्स में से दे दिया और पार्ट बी जो है वो भी आपको यहाँ पे फॉरेक्स टॉपिक में से ही गिवन है। Question number seven A, following are the details of cash inflows and outflows in foreign currency denomination of M company. एक कंपनी के कैश इनफ्लोज और आउटफ्लोज आपके पास गिवन है और वो भी फॉरेन करेंसी में। एन इंडियन एक्सपोर्ट फर्म है M N company which have no foreign subsidiary. अगर मैं बात करूं तो इनका यूएस डॉलर में चार करोड़ रुपए का इनफ्लो और दो करोड़ का आउटफ्लो है। स्पॉट रेट चल रहा है forty eight point zero one rupee पर डॉलर और फॉरवर्ड रेट है forty eight point eight two rupee पर डॉलर। फ्रेंच फ्रैंक की बात करें तो दो करोड़ रुपए का इनफ्लो होना है, अस्सी लाख रुपए का आउटफ्लो है, seven point four five rupee पर एफएफ और eight point one two rupee पर एफएफ आपका स्पॉट और फॉरवर्ड रेट चल रहे हैं। यूके पाउंड की बात करें तो पाउंड में तीन करोड़ का अपने को इनफ्लो आना है, दो करोड़ का आउटफ्लो होना है। रेट चल रहा है seventy five point five seven spot में और फॉरवर्ड में seventy five point nine eight. येन की बात करें तो येन में अपने पास डेढ़ करोड़ आना है, ढाई करोड़ जाना है, रेट चल रहा है थ्री पॉइंट टू और टू पॉइंट फोर का। क्वेश्चन की डिमांड है determine the net exposure of each foreign currency in terms of rupee and are any of the exposure position offsetting to some extent. तो इसका सॉल्यूशन भी आपके लिए मैंने बना के ऑलरेडी तैयार करा हुआ है। सेम क्वेश्चन हम अपनी क्लासेस में भी करते हैं। सबसे पहले आप अपना नेट एक्सपोजर कैलकुलेट कर लो, स्पॉट रेट इन लैक्स। चार करेंसी थी, यूएस डॉलर, एफएफ, यूके पाउंड और जापानीज येन। तो पांच कॉलम बना लिए हैं इंक्लूडिंग पर्टिकुलर्स। सबसे पहले इनफ्लोज और आउटफ्लो देख लिया कि सर इनफ्लो होना है अपने को चार सौ लाख का, सारी फिगर लैक्स में ले ली, फोर हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड और वन फिफ्टी का अपने पास इनफ्लो आना है, जबकि अपना जो आउटफ्लो होना है वो होना है टू हंड्रेड, एटी, टू हंड्रेड और टू फिफ्टी का। तो नेट पोजीशन की बात करें तो सर नेट इनफ्लो आना है दो सौ का, नेट इनफ्लो वन ट्वेंटी का, नेट इनफ्लो हंड्रेड का और यहाँ पे नेट आउटफ्लो होना है हंड्रेड का।
स्पॉट रेट की बात करें तो स्पॉट रेट गिवन है 48.01, 7.45, 75.57 और 3.20। तो सर स्पॉट के हिसाब से ये कैलकुलेशन बनती है, स्पॉट के हिसाब से ये कैलकुलेशन बनती है कि कितना कितना रुपी टर्म्स में अपना इनफ्लो और आउटफ्लो होना है। और अगर फॉरवर्ड की बात करें तो सर फॉरवर्ड में भी सेम कॉपी करो कि हमारा इनफ्लो कितना कितना और आउटफ्लो कितना कितना है, तो नेट पोजीशन सेम आएगी फिर से, लेकिन इस बार रेट से मल्टीप्लाई करो फॉरवर्ड रेट से। फॉरवर्ड रेट आपके पास गिवन है 48.82, 8.12, 75.98 और 2.4। अकॉर्डिंगली आपका फॉरवर्ड रेट के हिसाब से ये इनफ्लो और आउटफ्लो होना है। तो अगर हम चेक करें तो पहली जो करेंसी है यूएस डॉलर, उसमें स्पॉट के अकॉर्डिंगली 9602 है, जबकि फॉरवर्ड में 9764 है। तो इसका मतलब फॉरवर्ड में आपको बेनिफिट होगा 162 का। सिमिलरली एफएफ में 894 स्पॉट में है, जबकि फॉरवर्ड में इनफ्लो आएगा 974.4 का, तो इनफ्लो है तो अपने को बेनिफिट होगा 80.4 का। पाउंड में बात करें तो 7557 से आपको 7598 का इनफ्लो मिलेगा, 41 का बेनिफिट होगा। और यहां पे आपको 320 का आउटफ्लो होता और यहां पे आपको 240 का आउटफ्लो होगा, तो इसमें भी 80 का फायदा है। इसका मतलब सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पे नेट बेनिफिट देखने को मिल रहा है। तो नेट एक्सपोजर है यहाँ पे। अगर आप फॉरवर्ड में ट्रांजेक्शन करते हो तो आपको टोटलिटी में इतना बेनिफिट देखने को मिल रहा है। अलग अलग करेंसी में हमने कैलकुलेट कर दिया है, बाकी आप रुपी टर्म्स में टोटल देखना चाहो तो सर रुपी टर्म्स में अपने को 363.4 लैक्स का नेट बेनिफिट देखने को मिलेगा। बस इसी को नेट एक्सपोजर पोजीशन बोलते हैं। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर 7 के बी पार्ट में भी आपको फॉरेक्स का एक छोटा सा क्वेश्चन दिया गया। कहते हैं following are the USD per INR spot and 3 month forward quotes available. अपने पास स्पॉट और 3 महीने का फॉरवर्ड रेट अवेलेबल है। Which currency is in forward premium और डिस्काउंट, अपने को बताना है कौन सी करेंसी प्रीमियम और डिस्काउंट पे है। And calculate the annualised forward premium और डिस्काउंट। स्पॉट चल रहा है आपका रुपीज 75.42 और 75.50 बिड और आस्क रेट रुपी पर डॉलर, और 3 मंथ के स्वैप पॉइंट चल रहे हैं 20 और 30। तो ठीक है, 3 मंथ के स्वैप रेट इसके अंदर ऐड हो जाएंगे। इसका सॉल्यूशन भी ऑलरेडी मैंने आपके लिए तैयार करा हुआ है। तो 3 महीने के फॉरवर्ड रेट आप कैलकुलेट कर सकते हो। बिड रेट आपका 75.42 और आस्क रेट आपका 74.5, 75.50 का। इसके अंदर स्वैप पॉइंट ऐड कर लो क्योंकि इंक्रीजिंग ऑर्डर में है 20 और 30, तो ये हो जाएगा 75.62 और ये हो गया 75.80। तो सर स्पॉट जो है उसमें 0.11 का स्प्रेड था, इसमें 0.24% का स्प्रेड है। लिखते हो चलेगा, नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा।
तो since the rates are in bid ask form है, we need to calculate the mid rate to determine the forward premium and discount. तो 75.42 और 75.50, तो आप इसका एवरेज करोगे तो ये 75.46 आएगा, और यहाँ पे 75.62 प्लस 75.80 इसका एवरेज करेंगे तो ये 75.71 आएगा। तो आप कह सकते हो सर यहाँ पे डॉलर जो है वो प्रीमियम पे है, क्योंकि फॉरवर्ड में आपको रुपी ज्यादा देना पड़ रहा है और रुपी जो है वो डिस्काउंट पे है। तो यूएसडी जो है वो महंगा हो रहा है, तो यूएसडी जो है वो प्रीमियम पे है और आईएनआर जो है वो डिस्काउंट पे है। फॉरवर्ड प्रीमियम का फॉर्मूला होता है F R minus S R upon में एस आर इंटू ट्वेल्व अपॉन में M into hundred. Sir forward rate, forward rate है 75.71 माइनस स्पॉट रेट है 75.46 डिवाइडेड बाई 75.46 इंटू 12, और अपने पास जो डेटा गिवन था क्वेश्चन में तीन महीने का था तो divide by 3 into 100, 1.33% premium पे है US dollar. So US dollar is in forward premium by 1.33%। Rupee आपका डिस्काउंट पे है, फॉर्मूला हो जाता है उल्टा, तो अप्लाई कर दो। स्पॉट रेट वन अपॉन में 75.71 माइनस वन अपॉन में 75.46 डिवाइडेड बाई वन अपॉन में 75.46 इंटू ट्वेल्व अपॉन में थ्री इंटू हंड्रेड, सर ये आ जाएगा 1.27%। तो जो आईएनआर रुपी है वो आपका डिस्काउंट पे है 1.27%। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन नंबर टू से लेकर सेवन तक छह क्वेश्चन आपको प्रैक्टिकल गिवन है, जिसमें से कोई भी पांच क्वेश्चन आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते हो, मतलब 70 मार्क्स का मैं प्रैक्टिकल अटेम्प्ट कर सकता हूं। क्वेश्चन नंबर एट एक बार रीड कर देता हूं। क्वेश्चन नंबर एट में थ्योरी क्वेश्चन है, शॉर्ट नोट लिखना था, advantages of digital financial services, participatory notes और सेल एंड लीज बैक है, पांच, पांच और चार नंबर का। नो डाउट पढ़ लो आपका मन है तो, बट मेरा सजेशन तो यही है सर प्रैक्टिकल में आपको अच्छे नंबर मिलते हैं, थ्योरी और वो भी एफएम की थ्योरी में मार्क्स लाना बड़ा मुश्किल काम होता है। आप कितना भी अच्छा लिख लो, पांच में से आपको तीन नंबर चार नंबर मिलेंगे, बट यहां पे अगर आप चौदह नंबर का सही क्वेश्चन करोगे, चौदह में से चौदह, इसमें आप कितना भी अच्छा लिख लेना, पांच में से चार, पांच में से चार, चार में से तीन, तो पंद्रह चौदह में से दस ग्यारह नंबर ही आएंगे, वो भी तब जब आपको तीनों पार्ट आते होंगे तब। प्रैक्टिकल तो आप वैसे भी छोड़ के तो जा नहीं सकते। तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में कहा, फिर से बोलूंगा, अपने को प्रैक्टिकल पे कॉन्सेंट्रेट करना है। केवल प्रैक्टिकल के बेसिस पे हम एसएफएम का 90 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट कर सकते हैं। 10 नंबर की थ्योरी अपने को अटेम्प्ट करनी है जो कि एमसीक्यू पैटर्न में, और सर वो जो एमसीक्यू पैटर्न वाली थ्योरी है, मैं कहूंगा अगर आप स्टडी मटेरियल में आपके चैप्टर के पीछे जो एमसीक्यू गिवन है वो भी अगर करके चले जाओगे तो भी आप इजीली उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाओगे।
लास्ट में फिर से कहना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके का रेलिवेंट कंटेंट जो है वो हमेशा हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। इसके अलावा हमारे Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वो आप ज्वाइन कर सकते हो फॉर अपडेशन नोटिफिकेशन। इसके अलावा Mobile App को तो डाउनलोड करके छोड़ ही लीजिए, क्योंकि मैंने आपके सामने ये जो सॉल्यूशन रखे हैं, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, Free Test Series आप ज्वाइन करना चाहते हो, तो ये सारी चीजें जो है वो आपको हमारे Mobile App के थ्रू ही मिलेगी। Mobile App डाउनलोड कीजिए, उसके स्टोर सेक्शन में जाइए और स्टोर सेक्शन के कंटेंट सेक्शन में जाइए, वहां पे आपको ये जो नोट्स है ये फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। और अगर आपको वीडियो क्लासेस बाई करनी है तो आपको वहां पे काफी सारे ऑप्शन जो कि पूरी इंडस्ट्री में शायद आपको कोई प्रोवाइड ना कराता हो, उतने ऑप्शंस हम आपको प्रोवाइड करते हैं। इवन वन मंथ तक का ऑप्शन आपको हमारे चैनल वो ऐप पे मिल जाएगा। आप हमारी क्लासेस केवल वन मंथ के लिए भी बाई कर सकते हो। जो स्टूडेंट ऑलरेडी एग्जाम दे चुके हैं, कुछ चैप्टर उनको रिवाइज करने हैं, तो वो वन मंथ का प्लान भी ले सकते हैं। वन मंथ, टू मंथ, थ्री मंथ्स, आपके एग्जाम तक के प्लान, आपको हर एक, हर एक कोर्स के, हर एक सब्जेक्ट के पांच पांच प्लान्स वैलिडिटी को लेकर वहां पे देखने को मिल जाएंगे विद रीजनेबल प्राइसेस। और लास्ट में यही कहना चाहूंगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर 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 कर दीजिए। This is all about for today. मिलते हैं, थैंक यू, बाय बाय।